Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी सीरीज में आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे freedom with partition, यानी कि आज हम भारत को आज़ाद करवा देंगे और आज हम बंटवारे के बारे में पढ़ेंगे, यानी partition के बारे में समझेंगे। ठीक है, लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने मेरे पिछले सेशंस अभी तक नहीं देखे हैं, सो मेक श्योर वो पिछले सेशंस को ज़रूर देखें, क्योंकि इस टॉपिक को समझने के लिए आपको जो है वो बैकग्राउंड आपका प्रिपेयर होना चाहिए। अगर आप इससे पहले की घटनाओं को नहीं समझोगे, क्या-क्या घटनाएं घटी थी, तो ये टॉपिक आपको कैसे समझ आएगा, पहली बात। दूसरी चीज़, जो मैं पूरा एक स्ट्रेटजी लेकर चल रहा हूँ आपका फाउंडेशन, आपकी जो फाउंडेशन क्रिएट करने की, जैसे कि अगर आप रेगुलरली फॉलो करते हैं तो समझते होंगे कि हम सभी कॉन्सेप्ट्स को मजबूती से प्रिपेयर कर रहे हैं, प्लस ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स को जोड़ते चले जा रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन में बैठे हैं, भले ही वो कोई एक दिवसीय एग्जामिनेशन हो या यूपीएससी का मेंस लिखने आप जा रहे हो, तो उस एग्जामिनेशन में इतिहास को लेकर आपके कॉन्सेप्ट्स मजबूत हों, तो ये सेशंस आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकते हैं। सो मेक श्योर आप पिछले सेशंस ज़रूर देखें। मेरे पिछले सभी सेशंस की जो प्लेलिस्ट है वो आपको study iq के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। मेरे नाम से वहाँ पर प्लेलिस्ट होगी, history sessions by Vishal Chauhan. और उसके अलावा इस वीडियो के नीचे एंड फॉर that matter हर एक वीडियो के नीचे जो पिंड कमेंट है, उस पिंड कमेंट में नीचे जाएंगे आप, स्क्रॉल करेंगे तो आपको प्लेलिस्ट का लिंक भी मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप एक्सेस कर सकते हैं सभी सेशंस को। पिछले सेशंस देखना शुरू कीजिए, उनमें जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ उन सवालों के जवाब देना शुरू कीजिए और कमेंट के माध्यम से मुझे फीडबैक प्रोवाइड कीजिए कि आपको सेशंस कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, कौन से सेशंस आप आगे पढ़ना चाहते हैं, और वो सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। हमारी टीम के लिए बहुत हेल्पफुल रहता है, हमें पता चल जाता है कि बच्चों की आगे डिमांड क्या है, बच्चे क्या पढ़ना चाहते हैं, राइट। सो उसके अलावा अगर आप सीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो study iq की लर्निंग एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए अपने एंड्रॉयड डिवाइस पर, जिसपे एक थॉरो कोर्स अवेलेबल है सीएससी के लिए, यूपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए, राइट। और उस कोर्स में 1300 से प्लस वीडियो लेक्चर्स ऑलरेडी उसमें डले हुए हैं, डेली के Current Affairs उसमें आते रहते हैं। उसके अलावा आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, डाउट सॉल्विंग, पूरा का पूरा पैकेज है available. Make sure you check that out, the link is in the description of this video. So शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। जैसा कि आप लिखा हुआ देख पा रहे हैं, हमें सबसे पहले पढ़ना है इंटरिम गवर्नमेंट के बारे में, राइट। सो अगर आपने पिछला ही मेरा सेशन फॉलो किया है तो मैंने उसमें समझाया था कि अंत में जिन्ना और the Muslim League withdrew from the cabinet mission plan, ठीक है। और जिन्ना ने ये घोषणा करी कि 16 अगस्त से वो डायरेक्ट एक्शन करेंगे, और 16 अगस्त को डायरेक्ट एक्शन डे के रूप में जो है वो उन्होंने रखा कि 16 अगस्त जो है वो डायरेक्ट एक्शन डे रहेगा। और अब हम एक कंटिन्यूअस डायरेक्ट एक्शंस के माध्यम से पाकिस्तान की प्राप्ति करेंगे। ऐसा जो है वो मुस्लिम लीग, लीग का स्टांस था। उसी बीच इंटरिम गवर्नमेंट भी एस्टेब्लिश हुई। तो आइए समझते हैं, उस कैबिनेट मिशन प्लान में बोला गया था ना कि इंटरिम गवर्नमेंट आएगी और इंटरिम गवर्नमेंट कौन बनाएगा? Constituent assembly, that means constituent assembly को बनाने के लिए इलेक्शंस होंगे। पिछला सेशन, सेशन अगर आपने ध्यान से देखा हो तो section A, section B, section C, the three groups of the provinces, right, जो कि बांट दिया गया था धर्म के हिसाब से जिन्हें। अगर आपने पिछला सेशन नहीं देखा है so make sure you watch that. So आज के सेशन में यानी कि partition को और इंडिपेंडेंस को समझने के लिए पिछले सभी सेशंस को कनेक्ट करना बहुत अनिवार्य है। एक ब्रीफ मैं आपको बैकग्राउंड प्रिपेयर करके देता हूं कि अभी तक क्या-क्या घटनाएं घट चुकी हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट के बाद जो 3 साल अनरेस्ट रहा इंडिया में, उसके बाद आईएनए के सैनिकों को लाया गया, उनके ऊपर ट्रायल चली। स-, सिपाहियों ने, रेटिंग्स ने, यानी कि रॉयल इंडियन नेवी के रेटिंग्स ने और स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट किया, ठीक है, आईएनए के ट्रायल के खिलाफ। और उस प्रोटेस्ट के साथ जो है वो जनता भी जुड़ी और पूरे देश में जो है वो अभी एक, एक रेव-, एक रेवोल्यूशन लाने की भावना थी। वहीं पर ही अंग्रेजी सरकार ने घोषणा कर दी कि एक कैबिनेट मिशन जो है वो आएगा, उससे पहले जो है वो हम प्रोविंसेस में इलेक्शंस करवाएंगे। वेवल ने डिक्लेयर किया था, ये कब किया था मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे, ठीक है। प्रोविंशियल इलेक्शन और सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए इलेक्शंस होने थे और फिर कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनाए जाने की बात की गई एटली द्वारा, ठीक है। सो ये बैकग्राउंड हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, पिछले सेशन में ये सारी चीज़ें हम कवर कर चुके हैं। आज हम आगे की घटनाओं को समझते हैं कि आगे क्या हुआ। तो आइए सबसे पहले देखते हैं जो इंटरिम गवर्नमेंट बनने वाली थी, जिससे कैबिनेट मिशन प्लान के तहत इंटरिम गवर्नमेंट बनने वाली थी, क्योंकि कैबिनेट मिशन प्लान के तहत कंस्टिट्यूएंट असेंबली एस्टेब्लिश होनी थी, राइट, जिससे विड्रॉ कर लिया था मुस्लिम लीग ने। दैट मीन्स इंटरिम गवर्नमेंट में मुस्लिम लीग नहीं होनी चाहिए। तो आइए समझते हैं कि क्या इंटरिम गवर्नमेंट में मुस्लिम लीग थी या नहीं थी, क्या मुस्लिम लीग के मोटिव थे इंटरिम गवर्नमेंट में आने के, क्या वो पाकिस्तान, क्योंकि कैबिनेट मिशन प्लान अगर आपने पढ़ा है तो मैंने उसमें बताया था कि पाकिस्तान नहीं बनाया जाएगा, ठीक है, लेकिन भारत में एक फेडरल स्ट्रक्चर रहेगा, इस चीज़ की जो है वो हिंट वहां पर दी गई थी। तो आइए देखते हैं उन्हीं सब, उसी सब बैकग्राउंड में आज के टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। पहला पॉइंट पढ़िएगा, from August 16 1946 the Indian scene was rapidly transformed. ठीक है, अगस्त 16 को क्या था? Direct action day. There were communal riots, riots on an unprecedented scale which left around several thousand dead. The worst hit areas were Calcutta, Bombay, Noakhali, Bihar और Garh Mukteshwar in United Province. तो डायरेक्ट एक्शन डे के बाद कम्युनल राइट्स हुए।
जहां जहां पर जो ऑलरेडी हिंदू मुस्लिम टेंशन वाले एरिया है वहां पर दंगे हुए और लगभग 5000 के आसपास लोगों की जान गई, जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों पॉपुलेशन मौजूद थी। केवल जान का ही नहीं, माल का, माल की भी हानि हुई, ठीक है, पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया गया, लोगों के घरों में आग लगाई गई, मोहल्ले के मोहल्ले जो है वो जलाए गए। उसके अलावा, अ, महिलाओं के साथ दुष्कर्म किए गए। तो सामाजिक एक दंगे के दौरान जितनी भी सामाजिक जो है वो कुरीतियाँ होती हैं वो सब वहाँ पर विटनेस की गई लोगों द्वारा और एक बड़े लेवल पर हुई। इस तरह का जो है वो कम्युनल दंगा भारत में अभी तक नहीं देखा गया था और इसका सारा जो है वो श्रेय दिया गया जिन्ना के डायरेक्ट एक्शन प्लान को। तो आइए समझते हैं इसके आगे क्या हुआ, ठीक है। ये जो कम्युनल दंगे वाला टॉपिक है ना, ये आगे मैं लेकर आऊँगा, पूरा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा, एक पूरा लंबा अच्छा डिटेल्ड जो है वो, अ, उठाएंगे हम, पूरा कॉन्सेप्ट मैं आपका प्रिपेयर करूंगा। 1858 और उससे पहले से भी, मेडाइवल टाइम से भी जो हिंदू और मुस्लिम्स के बीच में जो खींचतान है उसको अंग्रेज़ों ने कैसे जो है वो यूज़ किया, वो सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा मैं और partition तक लेके आएंगे। और फिर उसके बाद जो है वो भारत पाकिस्तान जो युद्ध है उस चीज़ को हम बैकग्राउंड बनाएंगे और जो प्रेजेंट में चल रही सिचुएशन है, चाहे वो कश्मीर की हो, चाहे वो गुजरात में इस समय बॉर्डर पे जो डिस्प्यूट है, ठीक है, भारत और पाकिस्तान का, उसके अलावा भारत और पाकिस्तान के बीच जो भी डिस्प्यूट्स हैं उन सब का बैकग्राउंड मैं प्रिपेयर कर दूंगा और फिर एक एक करके उन बड़े मुद्दों को उठाएंगे हम, ठीक है। मैंने बोला ना माइक्रो एनालिसिस, जो बड़े-बड़े मुद्दे हैं ना, जिन पे सवाल बनता है, जिन पे ऐसे लिखने को आते हैं, जिन पे इंटरव्यू में सवाल पूछा जाता है, या जर्नली भी आपको पता होना चाहिए उन सब चीज़ों के बारे में, तो डिटेल एनालिसिस करवाऊंगा मैं आपको उनका। मैंने बोला ना पहले फाउंडेशंस क्रिएट कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम डिटेल की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, आइए। सो, दंगा हुआ भारत में और इससे अंग्रेजी सरकार की प्रायोरिटीज बदल गई, चेंज्ड गवर्नमेंट प्रायोरिटीज। देखिए किस तरह बदली। Wavell was now eager to somehow get the Congress into interim government, even if the League stayed out. A departure from Wavell's stand during the Shimla Conference. This attitude was against the League's insistence that all settlements be acceptable to it and also against earlier government postures of encouraging communal forces, of denying the legitimacy of nationalism and of denying the representative nature of Congress. यहां पर देखिए अंग्रेजी सरकार के बदलते हुए रुख को। अब वेवल को समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं मैं। मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया था ना कि अंग्रेजी सरकार भी उलझी हुई थी, डिलेमा में फंसी हुई थी। क्यों? क्योंकि उसकी खुद की ब्यूरोक्रेसी और जो लॉयलिस्ट वर्ग है वो उनसे खफा हो गए थे। क्यों? क्योंकि कांग्रेस के प्रति जो है वो उन्होंने एक हाथ बढ़ाया था आगे कि मित्रता करते हैं। क्यों? क्योंकि क्रिप्स मिशन तक भी जो लॉयलिस्ट है वो ये भली भांति समझते थे कि जो कंजर्वेटिव पार्टी है वो कांग्रेस को शक्ति में, शक्ति जो है वो नहीं प्रोवाइड करेगी। लेकिन, लेकिन कैबिनेट मिशन प्लान में ये बात सिद्ध हो गई थी कि अंग्रेजी सरकार अब शक्ति देने जा रही है कांग्रेस के हाथ में। ठीक है, ठीक है, मेजरली भारत में बड़ी शक्ति कांग्रेस है, सो कांग्रेस के हाथ में ही शक्ति जाएगी। तो जो लॉयलिस्ट वर्ग था वो परेशान हो गया था कि अब हम किसका साथ दें, अंग्रेजों के साथ गए तो कांग्रेस जो है वो आज़ादी के बाद हमें जीने नहीं देगी, अगर कांग्रेस का साथ दें अभी तो और अंग्रेजों ने अगर दो तीन साल और डिले कर दी आज़ादी तो हम कहाँ जाएंगे अभी। तो यानी कि जो ब्यूरोक्रेसी है और जो भारतीय कैपिटलिस्ट जमींदार, जो भारतीय अपर मिडिल क्लास या अपर क्लास है, जो अंग्रेजों के लॉयलिस्ट थे, वो कंफ्यूज थे, राइट। ऐसे में सरकार भी कंफ्यूज थी कि अब क्या किया जाए, क्या लॉयलिस्ट लोगों को साथ लें या कांग्रेस को साथ लें या मुस्लिम लीग की डिमांड्स को पूरा करें। सो ऐसे में वेवल ने अपना पूरा का पूरा जो है वो बदल दिया रुख, उसने डिक्लेयर कर दिया। देखिए क्या क्या यहां पर पहले पॉइंट में देखिएगा, Wavell was now eager to somehow get the Congress into interim government. Muslim League withdrew from the cabinet mission plan. तो मुस्लिम लीग अगर पीछे हट गई, मुस्लिम लीग क्या प्लान करके चल रही थी, मैंने आपको पिछले टॉपिक में समझाया था कि हम अगर पॉलिटिकल डेडलॉक तैयार कर लेते हैं तो कांग्रेस विड्रॉ कर जाएगी, अगर कांग्रेस विड्रॉ कर लेती है तो हम इंटरिम गवर्नमेंट बदला, बना लेंगे, ठीक है। और Muslim League was very sure of the, uh, British government कि वो मुस्लिम लीग को ही इनवाइट करेंगे इंटरिम गवर्नमेंट बनाने के लिए, ठीक है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, मुस्लिम लीग ने विड्रॉ कर लिया और वेवल ने कांग्रेस को बोला कि आप इंटरिम गवर्नमेंट बना लो। इससे मुस्लिम लीग भी एकदम भौचक्के रहेगी कि ये क्या हुआ, हमारा गेम हम पे उल्टा पड़ गया। और यहाँ पर वेवल ने फ्लिप कर दी साइड। क्यों? क्योंकि कांग-, क्योंकि अंग्रेजी सरकार 1909 के बाद से ही मुस्लिम लीग को, या 1906 के बाद से मुस्लिम लीग को अपने क्लोज रख रही थी, ताकि ब-, हिंदुओं और या कांग्रेस या मुस्लिम लीग में हमेशा जो है वो दूरी बनी रहे। लेकिन अब कांग्रेस को अपनी साइड बुला लिया, राइट, इंटरिम गवर्नमेंट बनाने के लिए इनवाइट कर लिया, तो मुस्लिम लीग परेशान हो गई इस बार फिर से। नेक्स्ट देखिए, this attitude was against the League's insistence that all settlements be acceptable to it. ठीक है, लीग्स की इंसिस्टेंस थी कि जो हमने शर्तें रखी हैं वो मानो, हमें जो है वो विट्टो चाहिए, ठीक है, हमें आपने कैबिनेट मिशन प्लान में जो, अ, कैबिनेट मिशन प्लान के अकॉर्डिंग जो ग्रुप्स को बांटा है ना, जो प्रोविंसेस को बांटा है, उनको कंपलसरी होना चाहिए, राइट, उनका जो, अ, किसी किस ग्रुप में जाना है वो कंपलसरी होना चाहिए और इसके थ्रू हमें भविष्य में पाकिस्तान मिलना चाहिए, ठीक है, और इंटरिम गवर्नमेंट में हमारी जो है वो बराबर की, बराबर की हिस्सेदारी होनी चाहिए। खैर एक जो है वो सेपरेट सेंटर की डिमांड कर रहे थे, ठीक है, लेकिन जो कैबिनेट मिशन प्लान है उसमें एक कॉमन सेंटर रखने की बात की गई थी।
ठीक है, जिसको बहुत मतलब ना ना करते हुए मुस्लिम लीग ने पहले माना था, लेकिन after the statement of Jawaharlal Nehru, मुझे तुरंत बताएंगे कि वो स्टेटमेंट उन्होंने कब दी थी, उसके बाद जिन्ना ने उस स्टेटमेंट को बहाना बनाकर Muslim League withdrew from the cabinet mission plan. ठीक है, सो पहली बात तो जो मुस्लिम लीग की इंसिस्टेंस थी उसको नकार दिया गया वेवल द्वारा। ठीक है, and also against earlier government postures of encouraging communal forces, of denying the legitimacy of nationalism and denying the representative nature of Congress. अंग्रेजी सरकार जो हमेशा से ही सांप्रदायिक दंगे करवाती आई है, अब वो चाहती थी कि भारतीय संघ एक बने। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या है? एनकरेजिंग कम्युनल फोर्सेस, अब वो ऐसा नहीं कर रही है। दूसरी चीज, denying the legitimacy of nationalism, वो डिनाई करते आए अभी तक कि आपका जो नेशनलिज्म है ये सूडो नेशनलिज्म है, ये कांग्रेस अपने हक के लिए, अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम कर रही है, तुम्हारा कोई नेशनलिज्म नहीं है। नेशनलिज्म तो हमने किया था जब हमने मोनार्की हटाई और डेमोक्रेसी लगाई। ठीक है, तुम्हारा कोई नेशनलिज्म नेशनलिज्म नहीं है। अंग्रेजों ने, वेवल ने अब मान लिया कि कांग्रेस जो है वो एक ऑथेंटिक पार्टी है, नेशनलिस्ट है। प्लस तीसरा पॉइंट देखिएगा, denying the representative nature of Congress. ठीक है, पहले वो डिनाई करते थे, अब एक्सेप्ट कर लिया कि कांग्रेस जो है वो रिप्रेजेंटेटिव है भारतीयों की। इससे मुस्लिम लीग जो है वो चिढ़ गई बहुत ज्यादा। ठीक है, अब ऐसा क्यों किया? क्योंकि एटली ने भी स्टेटमेंट दी थी कि हम माइनॉरिटी को विटो नहीं दे सकते। ठीक है, हम माइनॉरिटी को लेकर नहीं चल सकते, लेकिन कहीं ना कहीं एक ये गहरी चाल थी। समझते हैं आगे जब इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी तब बताऊंगा कि क्या चाल थी। ठीक है, आगे देखिए, Thus, continuance of British rule had demanded one stance from Britain and the withdrawal and post-imperial links dictated a contrary posture. देखिए, continuance of British rule had demanded one stance from Britain and the withdrawal and post-imperial links dictated a contrary posture. अगर कंटिन्यूएंस रखनी है, ध्यान से देखिएगा, अभी तक जो अभी तक अपना जो ब्रिटिश राज वो बना के रखा हुआ है उन्होंने, हिंदू मुस्लिम्स को लड़ा कर रखा गया है और कांग्रेस को डिनाई करते रहे कि तुम नेशनलिस्ट नहीं हो, तुम रिप्रेजेंटेटिव नहीं हो। ठीक है, अगर कंटिन्यू रखना है तो ये स्टांस बना के रखना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन कांग्रेस को एक्सेप्ट कर लिया एज अ रिप्रेजेंटेटिव, कांग्रेस को इंटरिम गवर्नमेंट बनाने के लिए बुला लिया, that means अब उनके रुख दिख रहे हैं, वो कंटिन्यू नहीं करना चाहते। ठीक है, वो मैंने आपको पिछले टॉपिक में समझाया भी था that they want a graceful withdrawal. ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, अब इंटरिम गवर्नमेंट जो रही उसमें क्या-क्या पॉइंट्स आएंगे। ठीक है।
पहला पॉइंट देखिएगा, Fearing the mass action by the Congress, a Congress dominated interim government headed by Nehru was sworn in 2nd September 1946, with Nehru continuing to insist on his party's opposition to the compulsory grouping. ठीक है, कांग्रेस डोमिनेटेड इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई। कब ली उन्होंने शपथ? शपथ ली उन्होंने 2 सितंबर 1946 को, और कांग्रेस अपोज करती रही कंपलसरी, देख लीजिए यहां पर कंपलसरी ग्रुपिंग को। कंपलसरी ग्रुपिंग का कांग्रेस अपोज क्यों कर रही थी? पिछले टॉपिक में मैंने आपको बताया कि असम और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में जीत गई थी कांग्रेस, और वहां पर प्रोविंशियल गवर्नमेंट किसकी थी? कांग्रेस की थी। तो वो चाहते थे कि जो हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो भारतीय संघ में हमारे साथ आकर जुड़ जाए, इसीलिए वो कंपलसरी ग्रुपिंग का अपोज कर रहे थे। ठीक है, और एक और पॉइंट था, मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया कि एक जनरल इलेक्शन के बाद डिसाइड कर सकते हैं कि किस में जाना है, और फिर एक बार डिसाइड कर लेंगे तो फिर 10 साल बाद कर पाएंगे। तो पिछले टॉपिक्स पढ़िएगा तभी वो सारी चीज़ें आपको याद रहेंगी, रिटेन रहेंगी दिमाग में। प्लस जो रिवीजन की बात मैं बार बार करता रहता हूँ, रिवाइज करते रहिए, रिवीजन का साइकिल चलते रहना चाहिए। ठीक है, आगे देखते हैं। Despite the title, the interim government was little more than a continuation of the old executive of the Viceroy. Wavell overruled the ministers on the issue of the release of INA prisoners in his very last cabinet meeting in March 1947. अब ये इंटरिम गवर्नमेंट तो बनी, लेकिन गवर्नर जनरल तो अभी भी ऊपर बैठा है। तो मार्च 1947 में वेवल ने अपनी आखिरी, याद रखिएगा, मार्च 1947 was the last, uh, last month of the service of Wavell as a viceroy for India, right. उसके बाद माउंटबेटन को लाया गया। तो उसने अंत में जाते जाते जो आईएनए आईएनए के जो प्रिजनर्स हैं उनकी रिहाई के खिलाफ जो है वो वर्डिक्ट दिया कि रिहा नहीं करूंगा। ठीक है, सो दैट मीन्स जब तक वेवल रहा ना वहां पर तो उसने काम नहीं करने दिया उस इंटरिम गवर्नमेंट को। ठीक है, प्लस एक और कारण था कि इंटरिम गवर्नमेंट काम नहीं कर पा रही थी, अभी मैं आपको बताऊंगा क्या था वो कारण। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, Wavell quietly brought the Muslim League into the interim government on October 26, 1946. 2 सितंबर को कांग्रेस के लीडर्स ने इंटरिम गवर्नमेंट की शपथ ली और अक्टूबर में वेवल जो है वो मुस्लिम लीग को भी ले आया किसमें, इंटरिम गवर्नमेंट में। और मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया था कि interim government cabinet mission plan के तहत बनी थी या बननी थी उस समय, और कैबिनेट मिशन प्लान से विड्रू कर लिया था मुस्लिम लीग ने। दैट मीन्स भले ही कैबिनेट मिशन प्लान से मुस्लिम लीग हट गई हो, लेकिन वेवल फिर से एक बार मुस्लिम लीग को इंटरिम गवर्नमेंट में ले आया था। ठीक है, लेकिन किस शर्त में इंटरिम गवर्नमेंट में आई थी मुस्लिम लीग, आइए उन शर्तों को भी देख लेते हैं। ठीक है, The League was allowed to join without giving up the direct action. League को अलाउ किया गया ज्वाइन करने के लिए और वो डायरेक्ट एक्शन को भी छोड़ेंगे नहीं, तो डायरेक्ट एक्शन चला हुआ है, कम्युनल राइट्स होती जा रही है लगातार भारत में। Despite it, its rejection of cabinet mission's long term and short term plans, despite its insistence on compulsory grouping with decisions being taken by majority vote by a section of a whole, which would reduce opponents of Pakistan in Assam and Northwest Frontier Province to a position of helpless majority. देखिएगा, ये तीन ऐसे फंडे थे जिसको लेकर मुस्लिम लीग को एंटर करने दिया गया किसमें, इंटरिम गवर्नमेंट में। और कांग्रेस मना करती रही, जवाहरलाल नेहरू जो है वो शुरू से मना करते रहे कि इंटरिम गवर्नमेंट में अगर आ रही है मुस्लिम लीग तो इन तीनों पॉइंट्स को वो ड्रॉप करे, यानी पहले तो अपना डायरेक्ट एक्शन प्लान जो है वो बंद करें, कंपलसरी ग्रुपिंग को रद्द करवाया जाए, कंपलसरी ग्रुपिंग नहीं रहेगी। क्यों नहीं रहेगी कंपलसरी ग्रुपिंग? क्योंकि पंजाब में और बंगाल के वेस्ट वाले क्षेत्र में और आसाम में भी हिंदू डोमिनेटेड पॉपुलेशन है, है ना, हिंदू पॉपुलेशन जो है वो डोमिनेट करती है। सो उन लोगों के पास हक होना चाहिए कि वो कहाँ जुड़ना चाहते हैं, क्या वो ग्रुप बी या सी में जुड़े रहना चाहते हैं या ग्रुप ए में जुड़ना चाहते हैं, ठीक है। तो ये था कंपलसरी ग्रुपिंग जो है वो हटाई जानी चाहिए। और तीसरी चीज जो मान के चल रही थी वो था long term and short term plan, ठीक है। लॉन्ग टर्म प्लान क्या था कि भारत को एक बनाकर रखे, रखा जाएगा कैबिनेट मिशन प्लान में, राइट, कॉमन सेंटर रहेगा, ठीक है, और ग्रुप ए और बी और सी में बांट दिया जाएगा, ठीक है, और इन सभी ग्रुप, ग्रुप्स को जो है वो अपना खुद का जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का हक है, और ये मिलकर संघ का यानी यूनियन का कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, ठीक है। तो ये जो प्लान था इसके तहत भारत जो है वो एक ही यूनियन बने रहना, बने रहेगा, राइट। लेकिन जिन्ना क्या चाहते थे? जिन्ना चाहते थे कि पाकिस्तान अलग हो जाए, शक्ति उनके हाथ में आ जाए, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है अब मिनिस्टर्स ऑफ इंटरिम गवर्नमेंट। अब इस इंटरिम गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स को देखते हैं कौन-कौन थे। सितंबर 2 1946 से 15 अगस्त 1947 तक ये इंटरिम गवर्नमेंट रही। पहला देखिए Jawaharlal Nehru, vice president of executive council, external affairs and Commonwealth relations. Jawaharlal Nehru के पास क्या-क्या ड्यूटीज थी? He was the vice president of executive council, external affairs and Commonwealth relations. Vallabh Bhai Patel was home, information and broadcasting इनका पोर्टफोलियो था। Baldev Singh defence, doctor John Mathai industries and supplies, C Rajagopalachari education, C H Bhabha works mines and power, Rajendra Prasad agriculture and food, Jagjivan Ram labour. अब ये 8 के 8 जो है ना, ये कांग्रेस और आजाद हैं, ठीक है, मैक्सिमम 6 इसमें से कांग्रेस है, 2 इसमें से आजाद है, ठीक है। आगे जो है वो बाकी सारे मुस्लिम्स हैं, जिनमें से असफ अली जिनको रेलवे दिया गया। लियाकत अली खान, अब ये बाकी सारे जो है वो मुस्लिम लीग से हैं। लियाकत अली खान जिनको फाइनेंस पोर्टफोलियो दिया गया मुस्लिम लीग से। इब्राहिम इस्माइल चुंदरीगार मुस्लिम लीग से जिनको कॉमर्स पोर्टफोलियो दिया गया। अब्दुर राब निश्तार मुस्लिम लीग से जिनको कम्युनिकेशंस का पोर्टफोलियो दिया गया। उसके अलावा गज़नफर अली खान मुस्लिम लीग से जिनको हेल्थ मिनिस्ट्री जो है वो प्रोवाइड की गई। और अंत में जोगेंद्र नाथ मंडल, अब ये बनता है इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक है। यहां पर दो तीन सवाल देखिए क्या क्या बनेगा। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है ये लिस्ट समझना आपको। यहां पर सवाल ये बनता है कि जोगेंद्र नाथ मंडल कांग्रेस के साथ ही थे, आजाद थे, किसी प्रिंसली से आए थे या मुस्लिम लीग के थे? तो ये मुस्लिम लीग के मेंबर थे, लेकिन ये थे एक दलित शेड्यूल्ड कास्ट को रिप्रेजेंट कर रहे थे मुस्लिम लीग में, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि क्या मोहम्मद अली जिन्ना ने ज्वाइन करी थी कंस्टिट्यूएंट असेंबली? तो उन्होंने नहीं करी थी, यानी कि इंटर नॉट कंस्टिट्यूएंट असेंबली लेकिन इंटरिम गवर्नमेंट क्या ज्वाइन करी थी? तो नहीं करी थी, राइट। तो ये सवाल बनते हैं, और किसने करी थी किसने नहीं करी थी वो इस लिस्ट में सब लिखा है। तो डायरेक्टली आप इस लिस्ट से जो है वो सवाल सारे के सारे उठा सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं अब obstructionist approach and ulterior motives of the league. अब लीग जो है वो क्यों आने को राजी हुई थी इंटरिम गवर्नमेंट में, आइए वो समझते हैं, ठीक है। देखिए बिल्कुल बेसिक फंडा है, लीग को पाकिस्तान चाहिए था। अगर इंटरिम गवर्नमेंट में कांग्रेस के लीडर्स होते सारे तो एक कॉमन सेंटर की बात है, लेकिन उसमें इंटरिम गवर्नमेंट बनाने में क्लियर बोला गया था कि जितने हिंदू होंगे उतने ही मुस्लिम होंगे, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई थी, क्रिप्स मिशन में ही क्लियर हो गई थी ये बात, राइट। और कैबिनेट मिशन में क्रिप्स मिशन के जो प्रोविजंस है उनको उठाकर जो है वो फॉरवर्ड कैरी कर लिया गया था, ठीक है। सो, यानी कि मुस्लिम जो है वो रिप्रेजेंटेशन होनी थी इंटरिम गवर्नमेंट में, और वो मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन मुस्लिम लीग क्रिप्स मिशन से ही कह रही थी कि सारे जो है वो मुस्लिम लीग से ही होनी चाहिए, पूरी की पूरी मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन। तो छह में से देखिए पांच जो है वो मुस्लिम लीग के ही हैं, ठीक है। अब दूसरी बात, मुस्लिम लीग अपने बात पर अड़ी हुई थी कि उनको पाकिस्तान चाहिए, ठीक है, और वो चाहते हैं कि ये जो इंटरिम गवर्नमेंट बनी है, ठीक है, ये उसी डायरेक्शन में काम करे कि जो वेस्टर्न प्रोविंसेस हैं और जो ईस्टर्न प्रोविंसेस हैं या जो वेस्टर्न प्रोविंसेस हैं उनको जोड़कर जो है वो पाकिस्तान बनाया जाए, ठीक है। या जब आज़ादी हो तो जो प्रोविंसेस हों उनके पास जो है वो खुली, खुला डिसीजन हो कि वो किसको ज्वाइन करना चाहते हैं, पाकिस्तान को ज्वाइन करना चाहते हैं या इंडिया को ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है। और जो मुस्लिम डोमिनेटेड पॉपुलेशन हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान के साथ जुड़े, ऐसा जो है वो मुस्लिम लीग चाहती थी, ठीक है। तो आइए देखिए इस अपने एम्बिशन को पूरा करने के लिए उन्होंने इंटरिम गवर्नमेंट में क्या-क्या किया। The League did not attend the Constituent Assembly which had its first meeting on December 9, 1946.
इस कंस्टिट्यूएंट असेंबली, देखिए कंस्टिट्यूएंट असेंबली क्या है, कितने लोग थे, ठीक है, वो सब मैं आपको आगे करवाऊंगा। कंस्टिट्यूएंट असेंबली एक अलग से टॉपिक आएगा, ठीक है। लेकिन यहां पर हमें partition के संदर्भ में समझना है कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली की क्या इंपॉर्टेंस है। कंस्टिट्यूशन बनाने के यानी कि पॉलिटी सब्जेक्ट के संदर्भ में हम अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। सो यहां पर आप ध्यान से देखिए, इधर बोला गया है कि जो पहली मीटिंग रही कंस्टिट्यूएंट असेंबली की दिसंबर 9 1946, वो लीग ने ज्वाइन नहीं करी, डायरेक्ट सवाल है। दूसरा पॉइंट, कंसिक्वेंटली द असेंबली, अब लीग ने ज्वाइन नहीं करी तो मेजॉरिटी किसके पास थी? ऑब्वियसली कांग्रेस के लीडर्स के पास, ठीक है। तो कांग्रेस के लीडर्स ने रेजोल्यूशन, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास करवा दिया यहां से। Consequently, the assembly had to confine itself to passing a general objectives resolution drafted by Jawaharlal Nehru, stating the ideals of an independent sovereign republic with autonomous units, adequate minority safeguards and social, political and economic democracy. बहुत ध्यान से ये स्टेटमेंट आपको अपने जहन में रखना है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन वाले इस पूरे, ये जो पूरा एक पॉइंट है, इससे डायरेक्ट सवाल बनता है। मुस्लिम लीग ने ज्वाइन नहीं करी पहली मीटिंग, और पहली मीटिंग में कांग्रेस ने पास करवा लिया क्या? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जिसको ड्राफ्ट किया जवाहरलाल नेहरू में, जिसमें क्या स्टेट किया गया कि भारत किस तरह का राष्ट्र रहेगा, एक इंडिपेंडेंट सोवेरन रिपब्लिक रहेगा Bharat, with autonomous units, adequate minority safeguards and social, political and economic democracy. ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, यही कॉन्स्टिट्यूशन के प्रेम्बल में भी थोड़ी सी आपको छवि अपनी छोड़ता हुआ दिखेगा, ठीक है। इनफैक्ट यही ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बाद में प्रेम्बल का रूप ले भी लेता है, ठीक है। तो ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है ये पहली मीटिंग में पास हुआ। मुस्लिम लीग ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास करने के लिए जो है वो कोई कदम नहीं दिया अपना, ठीक है, they didn't join, right. So उनकी तरफ से कोई एफर्ट नहीं लगा इसमें। और यहां पर बात की गई कि भारत जो है वो एक इंडिपेंडेंट सोवरेन रिपब्लिक रहेगा, स्वशासित जो है वो क्या रहेगा, एक रिपब्लिक, गणतंत्र, ठीक है, और जिसमें आज़ादी रहेगी, ठीक है, लिबर्टी रहेगी आपको किस तरह की, पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी रहेगी, राइट। डेमोक्रेटिक जो है वो माहौल रहेगा। किस तरह की डेमोक्रेसी रहेगी, पॉलिटिकल स्फीयर में भी, इकोनॉमिक स्फीयर में भी और सोशल स्फीयर में भी, ठीक है। तो ये बात थी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट सवाल बनता है इसमें से। नेक्स्ट चीज, the League refuse to attend informal meetings of the cabinet to take decisions. अब जवाहरलाल नेहरू इनफॉर्मल मीटिंग्स जो हैं वो इनवाइट करते थे पूरे कैबिनेट की, और जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स को एक साथ बुलाते थे, और लीग को भी इनवाइट करते थे कि इनफैक्ट पटेल, सरदार पटेल ने भी और जवाहरलाल नेहरू भी बहुत बार बोला कि ये जो मसला है हमारा, हमें बैठ के सुलझा लेना चाहिए।
ठीक है, आसफ अली साहब ने भी यही बोला। लेकिन मुस्लिम लीग ने इन पर्सनल, ये जो प्राइवेट मीटिंग्स थी या पर्सनल मीटिंग्स थी या अनऑफिशियल जो मीटिंग्स थी, इनको बॉयकॉट किया। क्यों? क्योंकि पहली बात तो ये कि ये जो अनऑफिशियल मीटिंग्स है, ये without, these meetings were without the presence of unofficial है। इसका मतलब ये है कि जो प्रेसिडेंट ऑफ द एग्जीक्यूटिव है या गवर्नर जनरल है, जो वॉइसरॉय है, वो इसमें उपस्थित नहीं होगा। तो गवर्नर जनरल की एब्सेंस में मुस्लिम लीग आना नहीं चाहती थी, ठीक है। और क्योंकि मुस्लिम लीग का सोल पर्पस था इस इंटरिम गवर्नमेंट को काम ना करने देना, ठीक से काम ना करने देना, तो इसीलिए वो मीटिंग में आ भी नहीं रहे थे, क्योंकि उनका एजेंडा तो अलग था। वो तो केवल इस मीटिंग में आए थे इस मीटिंग का काम जो है वो रोकने के लिए, क्योंकि उनका एजेंडा था कि हमें जो है वो एक अलग, एक अलग, एक इंडिपेंडेंट सोवरेन मुस्लिम राष्ट्र चाहिए, ठीक है, हमें जो है वो इंडियन रिपब्लिक के साथ नहीं जुड़ना। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the League questioned the decisions and appointments made by Congress members. अब लीग ने कैसे जो है वो काम में, काम में जो है वो बाधा डालनी शुरू करी। उन्होंने सवाल पूछने शुरू कर दिए कांग्रेस के मेंबर्स द्वारा। उन्होंने जो भी स्टेप उठाया है, भले ही उन्होंने किसी व्यक्ति को अपॉइंट किया हो या कोई जो है वो पॉलिसी बनाने की कोशिश की हो, उन सब पे सवाल उठाए गए लीग के द्वारा। Liaquat Ali Khan as finance minister restricted and encumbered the efficient functioning of other ministries. अब लियाकत अली खान के हाथ में फाइनेंस पोर्टफोलियो था, दैट मीन्स सभी मिनिस्ट्रीज को काम करने के लिए जो कैपिटल चाहिए वो कहाँ से आने वाला था? फाइनेंस मिनिस्ट्री से। और अगर फाइनेंस मिनिस्ट्री कैपिटल ही प्रोवाइड नहीं करेगी तो बाकी मिनिस्ट्रीज जो हैं वो अपनी पॉलिसीज को एग्जीक्यूट नहीं करवा सकती, क्योंकि पैसा तो चाहिए ही आपको एग्जीक्यूशन के लिए। तो अगर पैसा ही, अगर मतलब पैसा ही आपको पास नहीं होगा कि किसी मिनिस्ट्री को पैसा ही नहीं मिलेगा तो वो काम कैसे करेगी, राइट। सो लियाकत अली ने समय समय पर दूसरी मिनिस्ट्रीज के काम में जो है वो बाधा डालनी शुरू करी। अब यहाँ पर आप ये सोचेंगे कि फिर कांग्रेस लीग, अ, कांग्रेस ने लीग के इन मेंबर्स को इतने बड़े-बड़े ओहदे देने से जो, अ, देने की जो है वो मांग को मान कैसे लिया, यानी कि फाइनेंस जो है वो लियाकत अली को दिया ही क्यों गया, है ना। ऐसा कोई डिप-, ऐसे कोई मिनिस्ट्री उनको देनी चाहिए थी जो कि मतलब कि कम इंपॉर्टेंस की हो। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कांग्रेस के हाथ में ये सब नहीं था, ये सब जो है वो गवर्नर जनरल के हाथ में था मोस्टली, कि किसको जो है वो कौन सा पोर्टफोलियो जाएगा। तो यहाँ पर कांग्रेस के पास ज़्यादा कुछ शक्ति नहीं थी उस समय, जो मिल रहा था कांग्रेस के पास, कांग्रेस को, कांग्रेस ने चुपचाप जो है वो उसको मान लिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, the League had only sought a foothold in the government to fight for Pakistan. For them it was a continuation of the civil war by other means. ठीक है, पाकिस्तान की जो फाइट है उसके लिए एक अलग जो है वो मीन्स के माध्यम से इस्तेमाल, यानी कि अगर वो बाहर तो दंगा करवा ही रहे हैं, ठीक है, बाहर तो लड़ाई झगड़ा चल ही रहा है सड़कों पर, गांव में, ठीक है, लेकिन अब जो है वो इंटरिम गवर्नमेंट में घुस के भी उन्होंने इंटरिम गवर्नमेंट का काम जो है वो मुश्किल कर दिया।
इससे हो क्या रहा है, इससे हो ये रहा है कि जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, जैसे मान लीजिए जहां पर असम में कांग्रेस की प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और पॉपुलेशन की मेजॉरिटी है मुस्लिम, तो जो पॉपुलेशन है वो मुस्लिम्स के कंट्रोल, मुस्लिम लीडर्स के कंट्रोल में है। तो और वहाँ के जो, वहाँ की जो सरकार है वो कांग्रेस के लीडर्स की है, तो कांग्रेस के लीडर्स को काम ही नहीं करने देगी। इनफैक्ट जनता, मान लीजिए कोई कांग्रेस के लीडर्स कोई बड़ा स्टेप उठाना चाहते हैं तो मुस्लिम लीग के जो है वो बहकावे में, नॉट जस्ट बहकावा, लेकिन उनके कहे हुए जो भी शब्द हैं उन, उन, उन यानी कि उनकी स्टेटमेंट्स के बहकावे में आकर वो कांग्रेस के मिनिस्टर्स को काम करने से रोकेंगे। तो एक तो वो माध्यम था। इससे कांग्रेस जो है वो धीरे धीरे परेशान हो रही थी, ठीक है, कि दंगा भी जो हो रहा है उसको हम रोक नहीं पा रहे, ठीक है। 1937 के बाद से ही जो कम्युनल दूरी बनी है मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में, उसको हम जोड़ नहीं पाए। 1937 के बाद से ही हम, या इनफैक्ट उससे, हाँ यस, 1937 के बाद से ही हम जो मुस्लिम जनता है उसको अपने साथ जोड़ नहीं पाए। तो कांग्रेस को यहाँ पर अब धीरे धीरे महसूस होने लगा था कि ये जो मुस्लिम लीग है इसने बहुत जो है वो परसिस्टेंसी के साथ धीरे धीरे अपने पैर जो है वो इतने मजबूत कर लिए हैं कि अब ऐसा लगने लगा है कि बंटवारा होकर ही रहेगा। ऐसा गांधी जी ने भी कहा, ऐसा नेहरू जी ने भी कहा, ठीक है। और प्लस अंग्रेज, अंग्रेजों की जो, अंग्रेजों की जो मंशा है वो अभी कांग्रेस के लीडर्स को क्लियर नहीं हो रही थी। क्यों? क्योंकि वेवल और उससे पहले लिनलिथगो या उससे पहले जितने भी गवर्नर जनरल रहे थे या वायसरॉय रहे थे, उन सब की फूट डालो शासन करो के ऊपर जो है वो कंसंट्रेशन था। और अब अंत में जो है वो वेवल फ्लिप कर गया, उसने कांग्रेस को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर जो कांग्रेस है उनको भी समझ नहीं आ रहा था कि ये जो अपना इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के वजह से भारत की पॉलिटिक्स में क्या चेंज आ रहा है अंग्रेजों द्वारा, ठीक है। क्योंकि अकॉर्डिंग टू, अगर अंग्रेज अपनी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स वाली जो सिचुएशन है उसके हिसाब से देखें तो पाकिस्तान के बाद जो अफगानिस्तान है, ईरान है, इराक है और उसके ऊपर जो सेंट्रल एशियन जो कंट्रीज़ हैं, ठीक है, बल्कन जो कंट्रीज़ हैं, ठीक, उसके अलावा और उसके आगे स्लेविक जो कंट्रीज़ हैं, उसके ऊपर रशिया है। तो रशिया के माध्यम से ऐसा ना हो कि पाकिस्तान के रास्ते भारत एंटर कर ले कोई और शक्ति। सो दैट मीन्स अब हमें यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग बफर लैंड चाहिए, ठीक है। अब ब्रिटिश जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है उसके हिसाब से तो यही सेंस बनता है कि पाकिस्तान वो इसलिए बनाना चाहते थे कि एक स्ट्रॉन्ग बफर लैंड रहे और इंडिया की जो उनकी कॉलोनी है वो बची रहे। लेकिन अब इंडिया से कॉलोनी उनकी जाने वाली है, ठीक है, उनको क्लियर हो गया था।
तो यहाँ पर ऐसा तो नहीं है कि वो पाकिस्तान में बफर जो है वो अब नहीं बनाना चाहते इसीलिए, और इसीलिए जो है वो उन्होंने एक यूनाइटेड एक जो है वो मतलब पाकिस्तान को नहीं ना बने ना बनाया जाए पाकिस्तान, ये घोषणा की गई कैबिनेट मिशन प्लान में। तो ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन थी, अभी तक क्लैरिटी नहीं आई थी। अभी हम धीरे धीरे क्लैरिटी लाएंगे, राइट। पहले जो है वो क्या कुछ और चाह रही थी अंग्रेजी सरकार, अब और कुछ और, अब कुछ और चाहने लगी थी, ठीक है। तो कांग्रेस भी कंफ्यूज थी, अंग्रेजी सरकार खुद कंफ्यूज थे, और लेकिन क्लैरिटी में इस समय केवल मुस्लिम लीग थी, उन्होंने अपना मुद्दा सॉलिड रखा हुआ था कि पाकिस्तान अलग चाहिए तो चाहिए, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट पॉइंट आएगा, द लीग हैड ओनली, अच्छा ये हमने पढ़ लिया, from them it was a continuation of civil war by other means. आगे देखिए, the Congress demand that the British get the League to change its attitude in the interim government और क्विट, और quit was voiced ever since the League joined the interim government. ठीक है, कांग्रेस क्या चाहती थी, या तो अपना रवैया बदले या तो इंटरिम गवर्नमेंट छोड़ दे। Next point, in February 1947 9 Congress members of the cabinet wrote to the viceroy demanding the resignation of League members and threat-, threatening the withdrawal of their own nominees. Congress के 9 मेंबर्स ने वायसरॉय को लिखा कि हम या तो सरेंडर, हम या तो जो है वो आप खुद रिजाइन कर देंगे या तो आप मुस्लिम लीग से रिजाइन कराइए, क्योंकि वो इंटरिम गवर्नमेंट को काम करने ही नहीं दे रहे, ठीक है। और दंगा जो है वो बढ़ता जा रहा है। ध्यान से सोचिएगा, दंगा कहां पर हो रहा था मुख्यतः? जो बंगाल है मुस्लिम लीग द्वारा गवर्न्ड एरिया था, ठीक है, जहां जहां पर मुस्लिम ग-, मुस्लिम लीग जो है वो गवर्न कर रही थी वहां पर दंगा हो रहा था। उसके विरोध में जो हिंदू डोमिनेटिंग वाली जो जगह, हिंदू, हिंदू डोमिनेशन वाली जो प्लेसेस थी वहां पर भी दंगा हो रहा था, ठीक है। एक साइड बंगाल के क्षेत्र में हिंदुओं को मारा जा रहा था, यूनाइटेड प्रोविंस के क्षेत्र में मुसलमानों को मारा जा रहा था। अब कांग्रेस ना ही मुस्लिम लीग पर प्रेशर डाल पा रही थी कि अपने प्रोविंस में दंगा शांत करवा लीजिए, और कांग्रेस ना ही अपने खुद के, उनके खुद की रूलिंग में जो यूनाइटेड प्रोविंस था उस पर प्रेशर डाल पा रहे थे, अपनी जनता पे भी प्रेशर नहीं डाल पा रही थी मुस-, कांग्रेस। तो यहां पर कांग्रेस के लिए बहुत बड़ी समस्या थी। कम्युनल राइट्स एक समस्या थी, दूसरी थी कि जो इंटरिम गवर्नमेंट को काम नहीं करने दिया जा रहा मुस्लिम लीग द्वारा। तो अब मुस्लिम लीग से रिजाइन करवाए जाने की जो है वो गुहार रखी गई किसके सामने, वायसराय के सामने। नेक्स्ट देखिएगा, the last straw came with the League demanding the dissolution of the Constituent Assembly. A crisis seemed to be developing rapidly. अंत में लीग ने मांग, लीग ने ये डिमांड करनी शुरू कर दी, ये लेजिस्लेटिव असेंबली को भंग करो, ये काम नहीं कर रही है, ठीक है, और हमें जो है वो एक अलग अलग डोमिनियन प्रोवाइड करो, कुछ और सॉल्यूशन निकालो, ये जो आपका कैबिनेट मिशन प्लान है ये फेल हो गया, ठीक है। आगे देखिए, अब ऐसे में Attlee's statement of February 20 1947 आती है। अब एम ए जिन्ना को समझाने की ना सबने कोशिश करी, सरदार पटेल ने बहुत जोर लगाया, ठीक है, आसिफ अली ने बहुत जोर लगाया, जवाहरलाल नेहरू ने बहुत जोर लगाया, गांधी ने बहुत जोर लगाया, लेकिन अपनी बात पर अटल थे जिन्ना। वो चाहते थे भारत से अलग हो पाकिस्तान, और उसके लिए उन्होंने डायरेक्ट एक्शन तक करा दिया, मतलब कम्युनल दंगे तक होने दिए, और मतलब क्योंकि उन्हीं के डायरेक्ट एक्शन प्लान के रिएक्शन में ही जो है ये दंगे शुरू हुए थे, राइट। सो उनको उन, उन दंगों का जो है वो, अ, मतलब श्रेय दिया जाना, दिया ही गया है कि उन, उनकी वजह से ही ये दंगे हुए, ठीक है, एम ए जिन्ना की वजह से। लेकिन अब ये जो फिर से पॉलिटिकल डेडलॉक आ गया, ठीक है, कांग्रेस कह रही है कि लेजिस्लेटिव असेंबली से या ये जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली है इससे बाहर निकालो मुस्लिम लीग को। दूसरी साइड मुस्लिम लीग कह रही है कि ये पूरा कंस्टिट्यूएंट असेंबली वाला सिस्टम भंग करो। तो भारत जो है वो फिर से उसी पोजीशन पर पहुंच गया। अब अंग्रेजी सरकार बैठे बैठे सोच रही है कि ये लोग जो है वो एकमत बनाएंगे कब, हम इनको आज़ादी तो दें लेकिन किसको दें आज़ादी, ठीक है, भारत को अलग करें, पाकिस्तान को अलग करें, क्या करें ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर एटली ने एक अनाउंसमेंट दी, आइए देखते हैं उस अनाउंसमेंट में क्या कहा, ठीक है। क्लेमेंट एटली, अभी तक आपको नाम तो याद हो गया होगा, Clement Attlee the British prime minister, sensing the trouble all around made an announcement on February 20, 1947. 20 फरवरी 1947 में क्लेमेंट एटली ने एक स्टेटमेंट दी। आइए उस स्टेटमेंट में देखें क्या लिखा उन्होंने, क्या बोला, कहां दी ये statement. British House of Common में declared the British intention of leaving the Indian subcontinent. Clement Attlee ने बोला कि अब हम बहुत जल्द ही भारत से जा रहे हैं, क्लियर कर दिया उन्होंने, ठीक है। लेकिन यहां पर देखिएगा मेन पॉइंट्स क्या क्या थे। पहला पॉइंट देखिएगा, a deadline of June 30, 1948 was fixed for transfer of power even if the Indian politicians had not agreed by that time on the constitution. Deadline दे दी गई कि जून 30 1948 तक तो हम चले ही जाएंगे, भले ही भारतीय जितने भी राजनेता हैं वो एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए जो है वो सहमत हो या ना हो, ठीक है, चाहे सहमति, चाहे partition की सहमति आई हो या ना आई हो, या यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन भारतीयों के पास प्रिपेयर्ड हो या ना हो, हम तो छोड़कर चले जाएंगे, उसके बाद आप अपने आप संभालिएगा। अब ये डेडलाइन क्यों रखी गई? डेडलाइन रखने का बिल्कुल क्लियर मोटिव जो है वो अंग्रेजों का ये था कि जो भारतीय, जो भारतीय राजनेता है ये बार-बार जो पॉलिटिकल डेडलॉक में फंस जा रहे हैं ना, वो अपने, अपने प्रोसीजर को जो है वो स्ट्रीमलाइन कर लें, क्योंकि उनके सामने एक डेडलाइन जब दिख जाएगी ना उन्हें, तो उन्हें पता चल जाएगा कि इससे पहले पहले कोई ना कोई फैसला तो लेना ही है, चाहे कुछ मर्जी, चाहे कोई भी फैसला लें, लेकिन वो लेना तो पड़ेगा ही, क्योंकि उसके बाद अगर अंग्रेजी सरकार चली गई और फिर जो है वो हमारे कंट्रोल से बाहर चली जाएगी बात। क्योंकि यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अंग्रेजी सरकार की ज़रूरत भी थी कांग्रेस को या उस समय के लीडर्स को। क्यों? क्योंकि जब तक अंग्रेजी प्रशासन मौजूद है, ठीक है, तब तक क्या किया जा सकता है, तब तक जो है वो एक बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया जा सकता है ट्रांसफर ऑफ पावर को, ठीक है। इसीलिए आज़ादी होने के बाद भी लॉर्ड माउंटबेटन से रिक्वेस्ट की गई कि आप कुछ समय और रुक जाइए। आज़ादी के बाद भी अंग्रेजी आईसीएस अफसरों यानी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरों से आवेदन किया गया कि आप कुछ समय और रुक जाइए, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो एक बार दुरुस्त होने दीजिए, उसके बाद जाइएगा भारत से, ठीक है। और अगर वो सिचुएशन आने से पहले ही अगर अंग्रेज चले जाते तो भारत में पॉलिटिकल डेडलॉक्स के लिए कोई, कोई स्कोप नहीं रह जाता उसको सॉल्व करने का। क्योंकि मान लीजिए जहां पर पॉलिटिकल डेडलॉक होता है तो कांग्रेस भी और मुस्लिम लीग भी अब अंग्रेजों की तरफ देखना शुरू कर देते कि आप करो कुछ। अब अब जब अंग्रेज ही नहीं होंगे तो दंगे बढ़ जाएंगे क्योंकि आर्मी बट जाएगी। अंग्रेज के जाने का मतलब ये है कि वो आर्मी को भी छोड़ देंगे, किसके भरोसे, जो भी भारत के राजनेता होंगे। और अगर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना होगा तो वो आपस में लड़ मरेंगे फिर आर्मी। अगर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होगा, that means code conduct rules नहीं होंगे, कानून नहीं होंगे, तो कैसे पता चलेगा कि आर्मी को कैसे जो है वो किसके फेवर में काम करना है, किसके अगेंस्ट काम करना है। तो इसीलिए एक डेडलाइन होना बहुत अनिवार्य था, ठीक है। आगे देखते हैं, आइए। ऑलराइट, अगला पॉइंट देखते हैं एटलीस्ट स्टेटमेंट का। नेक्स्ट पॉइंट है the British would relinquish power either to some form of central government or in some areas to the existing provincial governments if the Constituent Assembly was not fully representative, that means if the Muslim majority province did not join. यहां पर बोला गया कि जो ब्रिटिश पावर है वो या तो एक सेंट्रल गवर्नमेंट एस्टेब्लिश कर दी जाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट तभी एस्टेब्लिश की जाएगी जब जो मुस्लिम गवर्न्ड प्रोविंसेस हैं वो भारतीय संघ में जुड़ना चाहेंगे। अगर ऐसा नहीं है तो जो प्रोविंसेस है उनके पास शक्ति दी जाएगी, दे दी जाएगी कि आप जो है वो खुद गवर्न कीजिए अपने आप को, ठीक है, जब अंग्रेज भारत से जाएंगे। जो एग्जिस्टिंग प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं उनको क्या दे दी जाएगी, शक्तियां, ठीक है। फिर से देखिएगा स्टेटमेंट को, the British would relinquish power either to some form of central government और इन द और in some areas to the existing provincial governments if the Constituent Assembly was not fully representative, that is the Muslim League or the Muslim majority provinces did not join. यानी कि सिंध हो गया, ठीक है, पंजाब में तो खैर कोalition की सरकार थी, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर प्रोविंस है, बंगाल है, अगर ये नहीं जुड़ते हैं भारतीय संघ में, ठीक है, तो भारतीय संघ को शक्ति दे दी जाएगी, सेंटर, एक सेंटर एस्टेब्लिश कर दिया जाएगा दिल्ली में, या तो जो प्रोविंसेस हैं जो नहीं जुड़ना चाहते उनको जो है वो ऑटोनॉमी प्रोवाइड कर दी जाएगी।
ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो बाल्कनाइजेशन करने की जो है वो कोशिश रही थोड़ी सी अंग्रेजी सरकार की। अब बाल्कनाइजेशन क्या है, जो बल्कान कंट्रीज हैं यानी कि तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, इन सब कंट्रीज में अंग्रेजों ने क्या किया, या जो अन्य बाल्कान कंट्रीज हैं वहाँ पर अंग्रेजों ने क्या किया कि उनका एक संघ नहीं बनने दिया, उनको आज़ादी दी कि आप जो है वो अगर आप छोटे-छोटे प्रोविंसेस में बटकर सेल्फ ऑटोनॉमिटी चाहते हैं तो कर लीजिए, खुद जो है वो अपने आप को ऑटोनॉमस बना लीजिए। और वैसा वहाँ के प्रोविंसेस ने चूज़ किया और आज वो छोटे-छोटे देश हैं, छोटे-छोटे देश हैं, सो दैट मीन्स उनकी जो है वो इकॉनमी कमज़ोर है, इकॉनमी कमज़ोर है तो डिफेंसेस कमज़ोर हैं, इसीलिए उनको रिलाय करना पड़ता है बड़े देशों की तरफ, ठीक है। और चाइना उनको धमका देता है कभी भी रशिया की तरफ, और दूसरी साइड पाकिस्तान, अफगानिस्तान और फिर यूएस और फ्रांस और बड़ी यूरोप, जितने भी बड़े कैपिटलिस्ट हैं, कैपिटलिस्ट देश हैं, उनसे उनको प्रेशर झेलना पड़ता है टिल दिस डे। और वैसा ही कुछ भारत में करना चाहते थे वो, उन्होंने खुली छूट दी ना कि अगर जो भारत, भारत संघ में जुड़ना चाहते हैं वो भारत संघ में जुड़ जाओ, और अगर आप नहीं जुड़ना चाहते हैं तो ऑटोनॉमिटी ले लो। तो भारत के जो प्रोविंसेस हैं उनमें जो आपस में फूट है वो तो ऑटोनॉमिटी की तरफ भागेंगे ना, खासकर प्रिंसलीज, क्योंकि प्रिंसलीज को छूट दी, अगर आपने जुड़ना, अगर आपने भारत में जुड़ना है तो भारत में जुड़िए, पाकिस्तान की तो अभी बात नहीं हुई थी, लेकिन भारत में जुड़ना है तो भारत में जुड़िए, हमारे साथ जुड़े रहना है तो हमारे साथ जुड़े रहिए, नहीं तो आज़ाद हो जाइए, अपना खुद का जो है वो अपनी खुद की यूनियन क्रिएट कर लीजिए, जो कि क्रिप्स मिशन में भी हिंट दी गई थी इस चीज़ की। और उसके बाद अब यहाँ पर हमने जो देखा, अ, जो कैबिनेट मिशन प्लान आया था इसमें भी बताया गया था ऐसे ही, ठीक है। तो भारत में फेडरल सिस्टम लाना या भारत में बाल्कन, एक तो फेडरल सिस्टम लाना जो है वो हिंट रहा कैबिनेट मिशन प्लान में, और अब एटली की स्टेटमेंट में बाल्कनाइजेशन हो जाएगा। बाल्कनाइजेशन का मतलब कि छोटे-छोटे जो है वो पॉकेट्स में टूट जाएगा भारत, एक भारतीय संघ नहीं बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, British powers and obligations vis-a-vis the princely states would lapse with transfer of power, but these would not be transferred to any successor government in the British India. British princelies पे जो अंग्रेजी सरकार का ही कंट्रोल था, ठीक है, अब वो हट जाएगा उनसे, लेकिन कोई और भारतीय सरकार उन पे कंट्रोल नहीं करेगी। दैट मीन्स ब्रिटिश प्रिंस जो प्रिंसलीज हैं वो आज़ाद हैं, उनके पास खुली छूट है, वो भारतीय संघ में जुड़ना चाहती हैं या किस, किस प्रोविंस में जुड़ना चाहती हैं, उनको खुली छूट है। अगर वो किसी प्रोविंस में जुड़ना चाहती हैं तो जुड़ जाओ, या अगर आप खुद इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं तो हो जाइए। तो ये था बाल्कनाइजेशन का फंडा, ठीक है। Mountbatten would replace Wavell as the viceroy. एक और घोषणा की गई कि वेवल को वापस बुला लो। अब एटली की घोषणा से पहले ही दिल्ली में ये चर्चा शुरू हो गई थी कि वेवल को वापस जो है वो जाना पड़ेगा, और इनफैक्ट वेवल की वापसी जो है वो वेवल के लिए काफी ज्यादा अपमानजनक बात रही। ठीक है, वेवल, क्योंकि वेवल जो है वो नाकाम हो गया था कैबिनेट मिशन प्लान से, और उससे पहले काफी समय से जो है वो वेवल जो है वो एस्टेब्लिश नहीं कर पाया था, क्योंकि कैबिनेट मिशन प्लान के थ्रू जिम्मेदारी दी गई थी कि भारत को आजाद करना है। ठीक है, है ना, कैबिनेट मिशन इसीलिए आया था ना कि ये यही तो तय करना था कि भारत को आजाद कैसे करना है, और फिर उन्होंने प्लान दिया था। ठीक है, तो अगर वेवल सक्षम रहता तो आजाद भारत को वेवल ही करा देता, इसीलिए वेवल को वापस बुलाया गया और माउंटबेटन को भेजा गया, लुई माउंटबेटन को। और आइए देखते हैं माउंटबेटन ने क्या-क्या किया भारत में आके। एक ये लास्ट स्टेटमेंट देख लेते हैं। The statement contained clear hints of partition and even balkanization of the country into numerous states and was in essence a reversion of the Cripps offer. Bharat को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देना चाहता था एटली का ये डिक्लेरेशन। ठीक है, एटली ने जो ये डिक्लेयर किया था, ये एटली की जो स्टेटमेंट थी ये। तो बाल्कनाइजेशन वाला फंडा आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, आगे आता है हमारा next point, why a date fixed by government for withdrawal. तो ये मैंने आपको समझा दिया है, इसको पॉइंट्स के माध्यम से देखते हैं। The government hope that a fixed date would shock the parties into an agreement on the main question. ठीक है, फिक्स्ड डेट क्यों लाई गई, 30 जून 1948 क्यों रखा गया एक फिक्स्ड डेट? ताकि जो भारतीय पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो राजनेता हैं, उन पे प्रेशर आ जाए कि अब एक हमें कॉमन ग्राउंड या तो कोई फैसला जो है वो एस्टेब्लिश करना ही पड़ेगा, अदरवाइज बाल्कनाइजेशन हो जाएगा। ठीक है, सेकंड चीज, the government was keen to avert the developing constitutional crisis. ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस अभी बढ़ता जा रहा था, जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली है वो टूटने ही जा रही थी, उस चीज से सरकार अपना पलड़ा जो है वो झाड़ना चाहती थी। उन्होंने कह दिया था तीस साल की, अ, 30 तारीख जो है वो डेट दे दी है, अब अगले साल की हमने आपको तब तक कॉन्स्टिट्यूशन बनाइए ना बनाइए, जो मर्जी कीजिए, वो आपकी जिम्मेदारी है, हम तो ये सब करके चले जाएंगे, जो मैंने आपको पिछले पॉइंट बताया अभी। नेक्स्ट चीज, the government hope to convince the Indians on British sincerity. Government जो है वो चाहती थी कि भारतीयों को ये बात क्लियर हो जाए कि हम उनको आज़ाद करने ही वाले हैं, इसलिए एक डेट फिक्स कर दी गई कि 30 तारीख को आज़ाद कर देंगे आपको, हम 30 तारीख तक आज़ाद कर ही देंगे हर हालत में। ठीक है, the truth in Wavell's assessment could no longer be denied that an irreversible decline of government's authority had taken place. अब वेवल को वापस बुलाया गया एक्चुअली इस स्टेटमेंट की वजह से, क्योंकि वेवल ने ओपनली ये स्टेटमेंट बोली थी कि भारत में एडमिनिस्ट्रेशन अंग्रेजों का इस हालत तक पहुंच गया है कि अब उसे रिकवर नहीं किया जा सकता, इरिवर्सिबल हो गई है सिचुएशन। इसलिए वेवल को क्रिटिसाइज किया गया कि तुमने ऐसे कैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट के बारे में बोल दिया। मैंने आपको बताया ना, ब्रिटिश लोग बहुत ज़्यादा एरोगेंट है इस मामले में लेकर, अपने एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर, कि हम जो है वो बहुत, अ, कुशल जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं। और वेवल की ये स्टेटमेंट थी कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो चरमरा गया है, अब हमें जाना ही पड़ेगा, इसलिए एक ये कारण भी बनाया गया कि वेवल को वापस बुलाओ, माउंटबेटन को भेजो। ठीक है, नेक्स्ट चीज, कांग्रेस का स्टैंड देखिएगा क्या था इस पर। The provision of transfer of power to more than one centre was acceptable to Congress because it meant that the existing assembly could go ahead and frame a constitution for the areas represented by it, and it offered a way out of the existing deadlock. Transfer of power for more than one center. अब जो एटलीस्ट स्टेटमेंट है उसमें मोर देन वन सेंटर की बात भी कही गई थी कि जो शक्ति है वो सेंटर को जाएगी और सेंटर एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। दैट मीन्स ये कि जो सेक्शन बी है या सेक्शन सी है उनके लिए अलग से सेंटर हो सकता है। तो कांग्रेस ने ये बात मान ली। इससे यहां पर कांग्रेस का भी रुझान होता हुआ दिखता है कि वो अब partition को मानना शुरू कर रहे हैं। आगे हम उस पर भी क्लैरिटी लाएंगे कि कांग्रेस ने यहाँ वो भी डिस्कशन हम करेंगे कि कांग्रेस ने क्यों partition को माना, लेकिन यहां से इस पहले पॉइंट से क्लियर होने लगा कि कांग्रेस का भी अब धीरे-धीरे रुझान बढ़ रहा है partition मानने की तरफ। मैंने आपको कारण बताया ना, पॉलिटिकल डेडलॉक बहुत खतरनाक है, दंगे भारत में होते जा रहे हैं, लगातार लोगों की जान जाती जा रही है। तो जल्द से जल्द ऐसा कुछ किया जाए कि कांग्रेस के कंट्रोल में आ जाए, क्योंकि अगर कंस्टिट्यूएंट असेंबली बन जाती है, राइट, अगर मान लीजिए दो सेंटर बन भी गए या मल्टीपल सेंटर बन भी गए, ठीक है, मान लीजिए लाहौर और दिल्ली दो सेंटर बन गए, या कराची और दिल्ली, या इस्लामाबाद और दिल्ली दो सेंटर बन गए, ठीक है, यानी कि पाकिस्तान की कोई भी एक प्रोमिनेंट सिटी और दिल्ली को दो सेंटर बना दिया जाए, ठीक, एक जगह पर मुस्लिम लीग ने अपना जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन संभाल लिया और एक साइड कांग्रेस अपना एडमिनिस्ट्रेशन संभाल ले, और जहां जहां पर कांग्रेस की सरकार है वहां वहां पर तो अब कांग्रेस जो है वो फुल फोर्स और अथॉरिटी से दंगों को शांत कर सकती है ना, ठीक है, क्योंकि अभी तक पूरी फोर्स और अथॉरिटी जो है वो दंगों को शांत करने की नहीं है कांग्रेस के पास, जब तक कंस्टिट्यूएंट असेंबली एक ड्राफ्ट नहीं कर लेती पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन और शक्ति जो है वो नहीं दे दी जाती कांग्रेस के पास पूरी की पूरी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। But the illusory hopes of a settlement were soon shattered as the statement proved to be prelude to the final showdown. The League launched a civil disobedience movement to overthrow the coalition government in Punjab as it felt emboldened by the statement. Statement में ये बात क्लियर कर दी गई थी कि जो जुड़ना चाहता है भारतीय संघ के साथ वो वहां जुड़े, जो नहीं जुड़ना चाहता वो किसी भी प्रोविंस में जुड़ जाए, ठीक है, उसको खुली छूट दी गई कि वो किसी प्रोविंस में जुड़े, और अगर, अगर नहीं भी जुड़ना है किसी प्रिंसली को तो वो आज़ाद हो जाए, ठीक है। तो इस सबसे मुस्लिम लीग का हौसला, हौसला जो है वो बढ़ गया। उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस किया पंजाब में, जहां पर अकाली, कांग्रेस और यूनियनिस्ट की कोalition की सरकार थी, और उन पे प्रेशर डाला गया कि रिजाइन करो, और वहां के जो प्रीमियर थे उन्होंने सरकार से रिजाइन कर दिया। मुझे उस प्रीमियर का नाम बताएंगे आप, उस व्यक्ति का नाम क्या है, ठीक है, उन्होंने सरकार से रिजाइन कर दिया, तुरंत कमेंट में बताएंगे, अभी थोड़ी देर में आपको उनका नाम मैं रिवील कर दूंगा।
जैसे ही पंजाब के क्षेत्र से कांग्रेस की कोalition की सरकार, कांग्रेस यूनियनिस्ट और अकाली दल की कोalition की सरकार गिरी, मुस्लिम लीग के जो है वो, मुस्लिम लीग के लिए रास्ता पंजाब को एक्वायर करना जो है वो साफ हो गया, ठीक है। प्लस दूसरी चीज जो अंग्रेजी सरकार ने रास्ता खुला कर ही दिया था भारत में, ठीक है, कि पाकिस्तान बनेगा ही बनेगा, धीरे-धीरे लोगों को नजर आने लग गया था और कांग्रेस भी कहीं ना कहीं इस पॉइंट को अब जो है वो सहमति देना शुरू कर दी थी कांग्रेस ने कि partition जो है वो कर दिया जाए, दे ही दिया जाए, ये इनकी जो इतना हल्ला मचाया हुआ है इसको शांत कर दो एक बार, उसके बाद देखेंगे, एक बार, एक बार partition कर दो, अंग्रेज चले जाएं, उसके बाद हम जोड़ लेंगे, ठीक है। लेकिन फॉर द अभी फिलहाल के लिए पटेल का कहना, पटेल जी का कहना था ये कि फिलहाल के लिए शांत कर देता है मामला, दंगा जो हो रहा है इसको शांत कर दें, एटलीस्ट लोगों की जानें तो बचे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, इंडिपेंडेंस और partition समझते हैं। तो अभी तक हमने बैकग्राउंड क्रिएट कर लिया, ठीक है, एटली की जो अनाउंसमेंट है वो देख ली, उससे पहले जो है वो प्रोविंशियल इलेक्शंस देख लिए हमने। प्रोविंशियल इलेक्शंस के बाद, अ, प्रोविंशियल इलेक्शन किस चीज़ के लिए, कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनने के लिए, और फिर कंस्टिट्यूएंट असेंबली में देखा हमने कि किस तरह मुस्लिम लीग ने काम नहीं करने दिया किसे, कांग्रेस को। नेक्स्ट देखिएगा इंडिपेंडेंस और partition, पहला पॉइंट देखिएगा, the communal rights and unworkability of the Congress League coalition compelled many in the early 1947 to think in terms of accepting the so far unthinkable idea of partition. दो चीजें हो रही हैं, दंगे, सांप्रदायिक दंगे भारत में बड़े लेवल पर हो रहे हैं, और दूसरा जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली उसको काम नहीं करने दिया जा रहा, पॉलिटिकल डेडलॉक है, सोसाइटी जो है वो बिल्कुल निचले लेवल पर, लेवल पर है अपने, दंगा बहुत ज्यादा है पूरे भारत में। तो ऐसे में अब लोगों के मन में ये बात आने लगे कि partition जो है वो कर दें अगर हम, तो एटलीस्ट ये सिचुएशन तो सुलझ जाए हमारी, ठीक है। और ये दंगा डायरेक्ट एक्शन क्यों कराया गया, partition ही तो लेना है ना पाकिस्तान को, जिन्ना ने partition ही तो चाहिए उन्हें, मुस्लिम लीग को, ठीक है, इसीलिए तो डायरेक्ट एक्शन प्लान लाया गया, और इसीलिए कंस्टिट्यूएंट असेंबली में वो आए ताकि कंस्टिट्यूएंट असेंबली को काम ना करने दिया जाए ठीक से, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा point, the most insistent demand now came from the Hindu and Sikh communal groups in Bengal and Punjab who were alarmed at the prospect of compulsory grouping which might find them in Pakistan. दंगा बढ़ रहा था, हिंदू हिंदू मुस्लिम से लड़ रहे हैं, ठीक है, बंगाल के क्षेत्र में हिंदू मुस्लिम से लड़ रहे हैं और पंजाब में सिख मुस्लिम से लड़ रहे हैं।
और ऐसे में कंपलसरी पार्टिसिपेशन की बात जो है वो अब धीरे धीरे सिद्ध होने जा रही है, क्योंकि अंग्रेज जैसी चले गए, जब तक अंग्रेज हैं तब तक क्लैरिटी नहीं आई है कंपलसरी पार्टिसिपेशन होगा या नहीं, क्योंकि बंटवारा नहीं हुआ ना, प्रोविंसेस बटे नहीं है, ठीक है। लेकिन जैसे ही प्रोविंसेस तो बटे हुए हैं, लेकिन अंग्रेज गए गए नहीं तब तक जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन एटलीस्ट अभी अंग्रेजों के हाथ में। अंग्रेज चले जाएँगे तो जो कंपलसरी पार्टिसिपेशन वाला फंडा जो लागू हो जाएगा, तो जो पंजाब है वो हिस्सा हो जाएगा मुस्लिम डोमिनेटेड प्रोविंसेस का, राइट। तो सिख जो है वो वहाँ से, वहाँ पर अभी परेशान है कि अगर, अगर पंजाब जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया तो सिख आ जाएँगे माइनॉरिटी में, और इससे जो है वो सिखों की जान को खतरा है। दूसरी साइड जो असम के और वेस्ट बंगाल के जो हिंदू कम्युनिटी के लोग हैं वो भी धीरे-धीरे प्रेशर में थे कि अगर हम ईस्ट पाकिस्तान का हिस्सा बन गए तो हमारी जान भी खतरे में है। तो अब यहाँ पर बंगाल के क्षेत्र के हिंदू और पंजाब के सिख जो हैं वो प्रेशर डालना शुरू कर दिया उन्होंने कि भैया हमें अब अलग करो, हमें नहीं रहना, यानी कि हमें जो है वो बंगाल के साथ नहीं जुड़ना। हिंदुओं ने कहा कि हमें बंगाल के साथ नहीं जुड़ना, सिखों ने कहा कि हमें पंजाब के साथ नहीं रहना, हमें अपना ईस्ट पंजाब जो है वो अलग चाहिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नेक्स्ट देखिएगा, the Hindu Mahasabha in Bengal was assessing the feasibility of a separate Hindu province in West Bengal. Hindu Mahasabha Bengal में कह रही थी कि एक सेपरेट हिंदू जो है वो वेस्ट बंगाल बन सकता है, ठीक है। On March 10 1947 Nehru stated that the cabinet missions was the best solution if carried out. The only real alternative was the partition of Punjab and Bengal. March 10 1947 में नेहरू ने भी ये बात जो है वो ऑफिशियली डिक्लेयर कर दी कि अगर हमें कैबिनेट मिशन प्लान को ठीक तरीके से लागू करना है तो पंजाब और बंगाल में partition हमें करना ही पड़ेगा, ठीक है। इनफैक्ट ये जो partition वाली बात है ना पंजाब और बंगाल में, ये नेहरू ने तब बोली है जब गांधी और जिन्ना की टॉक्स जो है वो खत्म हो गई, क्योंकि इसी मुद्दे पर गांधी और जिन्ना ने ही मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में बात करी थी और फाइनली गांधी जी ने भी बात मान ली थी कि बंटवारा शायद करना ही पड़ेगा, क्योंकि जिन्ना अटल थे और जब तक जिन्ना अड़े हुए हैं तब तक दंगा हो, होता जाएगा, लोग मरते जाएँगे। तो यहाँ पर कांग्रेस को जो है वो झुकना पड़ा जिन्ना के आगे, क्योंकि जिन्ना जो है वो अपनी बात पर अटल थे कि मुझे जो है वो अलग सिस्टम चाहिए चाहिए, और अगर जब तक नहीं मिलेगा तब तक मेरे लोग शांत नहीं बैठेंगे, दंगा होता रहेगा, ठीक है। अब जहाँ पर हिंदू अगर मुस्लिम्स को मार रहे हैं तो दूसरी जगह जहाँ पर हिंदू पॉपुलेशन ज्यादा है वो मुस्लिम्स को मारेंगे, तो ये एक्शन रिएक्शन चलता जाएगा, राइट। शुरू हुआ डायरेक्ट एक्शन प्लान से और ये साइकिल अभी तक चली जा रही थी। 46 में शुरू हुआ था अगस्त में, 47 मार्च तक आ गया था, बहुत लोगों की जान जा चुकी थी। अब पूरे देश में जो है वो माहौल बिगड़ा हुआ था और अंग्रेज जो है वो कह रहे थे हम तो चले जाएँगे, हमने दे दिया आपको, एट लास्ट हम 30 तारीख जो है वो जून महीने 1948 में हम चले जाएँगे, उससे पहले भी जा सकते हैं।
तब तक अपना जो है वो प्रशासन संभाल लीजिए, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट पॉइंट आएगा, in April 1947 the Congress president Kripalani साहब ने क्या कहा, सुनिएगा। Communicated to the viceroy, rather than have a battle we shall let them have their Pakistan provided you allow Bengal and Punjab to be partitioned in a fair manner. Kripalani साहब ने उस समय के वायसरॉय माउंटबेटन आ गया था अब तो, ठीक है, माउंटबेटन को कहा कि, क्योंकि अप्रैल में तो माउंटबेटन आ गया था ना, मार्च में माउंटबेटन आ गया था, उन्होंने कहा कि जो दंगे हो रहे हैं ना पाकिस्तान बनने देते हैं, ठीक है, लेकिन बंगाल और पंजाब को ठीक तरीके से बंटवारा कर दो ताकि बंगाल के हिंदू जो है वो भारतीय संघ में जुड़ जाएँ, पाकिस्तान के सिख जो है वो भारतीय संघ में जुड़ जाएँ। नेक्स्ट देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Mountbatten as the viceroy. अब माउंटबेटन की चर्चा करते हैं, ठीक है, माउंटबेटन आएगा भारत में। पहला पॉइंट देखिएगा, Mountbatten proved more firm and quick in taking decisions than his predecessors because he was informally given more powers to decide things on the spot. He also had the advantage of the firm decision of the British government to quit at the earliest. His task was to explore the options of unity and division till October 1947 and then advise the British government on the form of transfer of power. अक्टूबर 1947 तक का समय माउंटबेटन को देकर भेजा गया मार्च में, और बोला गया कि तुम्हारे पास ऑन द स्पॉट लेने का जो है वो तुम्हें हम पावर देते हैं, तुम्हें लंदन आकर हमसे पूछने की जरूरत नहीं है, तुम्हें हम अथॉरिटी देते हैं, ऑन द स्पॉट फैसले लो तुम, ठीक है, तुम्हें ब्रिटिश कैबिनेट से पूछने की कोई जरूरत नहीं है। बट स्टिल वो ब्रिटिश मई में एक बार ब्रिटिश कैबिनेट से बात करने गया था, ठीक है, लेकिन और फिर जून में आके उसने डिक्लेरेशन दिया। लेकिन माउंटबेटन को बोला गया कि अक्टूबर तक तुम्हें हमें यह बताना है, ठीक है, कि किस तरह से जो है वो पावर को ट्रांसफर करे, तो अक्टूबर तक तुम्हें फाइनलाइज करना है, अक्टूबर 1947 तक, कि भारत में कॉन्स्टिट्यूशन बनने की क्या अवस्था है, बन रहा है नहीं बन रहा है, किस हद तक बन रहा है, ठीक है, कौन-कौन तैयार है कौन-कौन तैयार नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए। तो ये माउंटबेटन को बोला गया और माउंटबेटन को ऑन द स्पॉट फैसला लेने की शक्ति जो है वो प्रोवाइड की गई, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट चीज। But he soon discovered that the broad con- contours of the scenario to emerge were discernible even before he came to India. इस स्टेटमेंट का मतलब यह है, सिंपल सा मतलब, कि भारत आने से पहले उसको यह बात क्लियर थी, भारत में जो माहौल चल रहा है, ठीक है, उसको भारत आने से पहले क्लियर था कि भारत में कॉन्स्टिट्यूशन एक मत अभी नहीं है, ठीक है, कांग्रेस जो है वो अड़ी हुई अपनी जगह कि भारतीय संघ बनाएँगे, जिन्ना अपनी जगह अड़े हुए हैं कि पाकिस्तान अलग चाहिए, और कंस्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो रैक है, बिल्कुल पॉलिटिकल डेडलॉक है इंडिया में, ठीक है। ऐसे में दोनों शक्तियों को कंसिलिएट करने का काम अब माउंटबेटन के पास था।
नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the cabinet mission plan was a dead horse and Jinnah was obstinate about not settling for anything less than a sovereign state. ठीक है, cabinet mission plan dead horse कहने का मतलब यह है कि पॉलिटिकली डेडलॉक था, खत्म था उसका सिस्टम, वो नहीं आगे बढ़ रहा था ना, घोड़ा आगे बढ़ता है तो डेड हॉर्स का मतलब वो आगे नहीं बढ़ रहा था। और जिन्ना वाज ऑब्स्टिनेट यानी जिन्ना, जिन्ना जो है वो जिद पर अड़े हुए थे कि मैं जो है वो पाकिस्तान पाकर ही रहूँगा। But a serious attempt at unity would involve supporting those forces which wanted a unified India and countering those who opposed it. Mountbatten preferred to woo the both sides. अगर, अगर partition नहीं करना था ना, ठीक है, अंग्रेजों की तरफ से अगर partition नहीं होने देना था तो उन्हें बहुत सीरियस एफर्ट्स लगाने पड़ते उन सब शक्तियों को जोड़ने के लिए जो partition नहीं होने देना चाहते और मुस्लिम लीग को कमजोर करने के लिए। That means अंग्रेजों की तरफ से बहुत सारा एफर्ट था, लेकिन सवाल यह बनता है कि क्या अंग्रेज उस तरह का एफर्ट भारत में लगाने को तैयार थे? नहीं। उनका क्या फायदा था? पाकिस्तान बन जाता तो उनका तो फायदा ही फायदा है, राइट। पाकिस्तान अगर बन जाए तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर की तरफ जो है वो बफर क्रिएट हो गया, और अगर भारत को कॉमनवेल्थ बनाते हैं, वो कॉमनवेल्थ का हिस्सा बनाते हैं, और अगर भारत से वो किसी तरह का इकोनॉमिक गेन अगर चाहते हैं आज़ादी के बाद, भारत में आज़ादी देने के बाद अंग्रेज, तो पाकिस्तान बनना तो उनके लिए काम की चीज़ है ना, ठीक है। इसलिए माउंटबेटन ने यहाँ पर सोचा कि मैं नहीं करूँगा कुछ, तुम लड़ो आपस में। माउंटबेटन ने दोनों साइड को जो है वो हवा दी, ठीक है। एक साइड मुस्लिम लीग को भी बोला कि मांगो मांगो तुम पाकिस्तान मांगो, दूसरी साइड कांग्रेस को भी बोला कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली को काम चलाओ, मैं पीछे खड़ा हूं तुम्हारे, मैं तुम्हारा साथ दूँगा, एडमिनिस्ट्रेशन मैं संभालूँगा। तो दोनों साइड्स को वो करने की कोशिश करी, जबकि करना क्या चाहिए था उन्हें, मुस्लिम लीग को शांत करना चाहिए था, ऐसी शक्तियों को बढ़ावा देना चाहिए था जो भारत को, यानी गांधी जी को बढ़ावा देना चाहिए था, और जो गांधीयन फोर्सेज हैं उनको बढ़ावा देना चाहिए था जो भारतीय संघ बनाना चाहती हैं, ठीक है, यानी कि भारत में बंटवारा नहीं होने देना चाहते। नेक्स्ट चीज देखिएगा, अब आता है माउंटबेटन प्लान जून 3 1947। मैंने बोला ना माउंटबेटन को खुली छूट थी कि ऑन द स्पॉट फैसला करो, लेकिन फिर भी माउंटबेटन जो है वो एटली से बात करने लंदन गया मई में, और वहाँ पर उसने एटली के सामने पॉइंट रखे कि देखो भैया ये सब सोचा है मैंने और ये मैं डिक्लेयर करने जा रहा हूँ, अभी बताऊँगा क्या क्या सोचा उसने और वो क्या डिक्लेयर करने जा रहा था। और एटली ने खुली छूट दी कि हाँ हमने तो पहले ही कहा था, लेकिन चलो तुम आ ही गए हो तो ऑफिशियली मैं तुम्हें बोल देता हूँ कैबिनेट की तरफ से या पार्लियामेंट की तरफ से कि जाओ और ये घोषणा करके आओ। तो आइए अब देखते हैं माउंटबेटन ने क्या घोषणा करी, ठीक है।
The freedom with partition formula was coming to be widely accepted well before Mountbatten arrived in India. This was that sentiment. Mountbatten के आने से पहले ये वेल एस्टेब्लिश था कि आज़ादी तो मिलेगी लेकिन partition होगा, ठीक है। अब वो partition भले प्रोविंसेस का हो, अभी तक तो लोगों को ये लग रहा था कि partition होना है, और ये स्पेकुलेशन था कि प्रोविंसेस का भी हो सकता है या एक अलग देश भी बन सकता है। प्रोविंसेस का यानी बंगाल में से ईस्ट बंगाल अलग हो सकता है, पंजाब में से, अ, पंजाब में से, अ, जो है वो ईस्ट पंजाब अलग हो सकता है, यानी दो हिस्से पंजाब के हो जाएंगे, दो हिस्से बंगाल के हो जाएंगे। ये बात लोगों को पता थी। ये बात कंफर्म नहीं थी कि पाकिस्तान भी बनेगा या नहीं, लेकिन कुछ मेजॉरिटी को, जो मुस्लिम लीग है वो तो श्योर थी कि हम पाकिस्तान लेकर ही रहेंगे। जो कांग्रेस थी उसके मन में डर था कि ऐसा हो सकता है, ठीक है। आगे देखिए, One major innovation that was suggested by VP Menon. VP Menon was the secretary to Sardar Vallabhbhai Patel. Was the immediate transfer of power on the basis of grant of dominion status with right of secession, thus obvi-, obviating the need to wait for an agreement in the Constituent Assembly on a new political structure. VP Menon साहब ने एक सजेशन दिया, सेक्रेटरी थे किसके, सरदार वल्लभ भाई पटेल के। आगे इनकी बात करेंगे जब हम स्टेट्स, अ, जब हम इंटीग्रेशन ऑफ स्टेट्स टॉपिक लेकर आऊंगा, उसमें वीपी मेनन साहब जी का काम बताऊंगा आपको मैं। लेकिन इन्होंने एक सजेशन दिया कि देखो अंग्रेजी सरकार ने बोला ना 30 तारीख से पहले वो चले जाएंगे, ठीक है, और हमारे पास जो है वो con-, अ, कंस्टिट्यूएंट असेंबली में एक मत नहीं बन रहा, कॉन्स्टिट्यूशन हमारे पास प्रिपेयर्ड नहीं है, तो एक काम करते हैं, डोमिनियन स्टेटस की मांग करते हैं, जो कि 1929 के बाद पूर्ण स्वराज की डिमांड शुरू हो गई थी ना, लाहौर सेशन 1929, ठीक है। तो यहां पर वीपी मेनन ने कहा कि उसके अपोजिट, ठीक है, उन्होंने कहा कि डोमिनियन स्टेटस की डिमांड करते हैं, डोमिनियन स्टेटस अगर हमें मिल जाएगा तो हमें कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का समय मिल जाएगा, ठीक है। और अब यहां पर उस समय डोमिनियन स्टेटस को रिजेक्ट क्यों किया गया था, क्योंकि उस समय क्लियर नहीं था कि डोमिनियन स्टेटस के बाद आज़ादी मिलेगी या नहीं मिलेगी। इस समय क्लियर था कि आज़ादी मिलने ही वाली है, इसलिए तब तक के लिए जो है वो अंग्रेजी डोमिनियन बन के रहते हैं हम, जब तक हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पूरा फॉर्म नहीं हो जाता। और जैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा डोमिनियन हटा देंगे, भारत को रिपब्लिक घोषित कर देंगे, ठीक है। This was the plan of VP Menon. काफी अच्छा प्लान था, इनफैक्ट इंप्लीमेंट भी किया गया। 1947 में जो आज़ाद हुआ है भारत और, अ, पाकिस्तान जो आज़ाद हुआ है, तो दो डोमिनियंस के रूप में हुआ है, दो रिपब्लिक्स के रूप में नहीं हुआ। रिपब्लिक जो है वो भारतीय रिपब्लिक 1950 में जाकर बना, जब भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो लागू हुआ है। तब तक भारत अंग्रेजी सरकार का एक डोमिनियन रहा और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लागू रहा भारत में, ठीक है।
आगे देखिए नेक्स्ट चीज, इस पॉइंट के, इस पॉइंट को एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। One major innovation actually suggested by VP Menon was the immediate transfer of power on the basis of grant of dominion status with the right of secession, thus ob-, obviating the need to wait for an agreement in the subs-, in the Constituent Assembly on a new political structure. ठीक है, इमीडिएट ट्रांसफर कर देते हैं लेकिन डोमिनियन स्टेटस देंगे, इससे समय मिल जाएगा मुस्लिम लीग को भी और कांग्रेस को भी कि आपस में बातचीत करके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या रखना है उसका फैसला कर लें, लेकिन एटलीस्ट डोमिनियन स्टेटस मिल जाए। डोमिनियन स्टेटस क्यों जरूरी था? ताकि कुछ पॉलिटिकल शक्तियां मिल जाएं हमें, ताकि जो दंगा हो रहा है उसको तो हम शांत करें। पुलिस और, अ, पुलिस है, वैसे तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट उनके पास है, पुलिस उनके कंट्रोल में है, ठीक है, लेकिन डिफेंसेस आर्मी के थोड़ा जो शक्ति उनके पास में आ जाए। और ये अंग्रेजों के लिए खतरा था क्योंकि अगर आर्मी उनके कंट्रोल में आ गई तो अंग्रेज पूरी तरह आर्मी नहीं देना चाहते थे अभी, ठीक है, क्योंकि अंग्रेज चाहते थे कि कॉमनवेल्थ का हिस्सा भी रहे भारत, तो डोमिनियन स्टेटस देने में भी अंग्रेज जो है वो अब थोड़ा कतराने लगे भी थे। नेक्स्ट चीज देखिएगा, अब मेन पॉइंट्स क्या थे माउंटबैटन प्लान के। Punjab and Bengal legislative assemblies would meet in two groups, Hindus and Muslims, to vote for partition. ठीक है, पंजाब और बंगाल की जो प्रोविंसेस हैं उनमें partition की सिचुएशन बन रही थी, तो उनको बोला गया कि आपकी जो लेजिस्लेटिव असेंबली है ना, उनमें जो हिंदू मेंबर हैं और जो मुस्लिम मेंबर हैं वो अपना अलग-अलग मीटिंग करो, ठीक है, और फैसला करो कि स्प्लिट होना है या नहीं होना, partition करना है या नहीं करना। और पंजाब के केस में सिख और मुस्लिम और हिंदू भी थे, राइट, हिंदू और सिख एक साइड और दूसरी साइड मुस्लिम्स। तो यहां पर फैसला जो है वो अब लेजिस्लेटिव असेंबलीज पर छोड़ दिया गया कि आपको वोट कर लीजिए आप अपने में, आपको partition चाहिए या नहीं। दूसरा point, if a simple majority of either group voted for partition then these provinces would be partition. ठीक है, और उस वोटिंग का फैसला किससे होगा? सिंपल मेजॉरिटी से। इन प्रोविंसेस में सिंपल मेजॉरिटी का मतलब होता है 50% वोट, राइट, और स्पेशल मेजॉरिटी होता है टू, टू थर्ड यानी 66% वोट। सो अगर सिंपल मेजॉरिटी से आप जो है वो वोटिंग करा लो, सिंपल मेजॉरिटी जिसको मिल जाएगी, अगर partition की तरफ होगी तो partition कर देंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट था, in case of partition two dominions and two constituent assemblies would be created. अगर partition होता है ना तो दो डोमिनियन क्रिएट करेंगे हम और दो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबलीज, यानी कि इंडियन डोमिनियन अलग करेंगे और पाकिस्तान डोमिनियन अलग कर देंगे। ठीक है, Sindh would take its own decision. Sindh को बोल, सिंध पर फैसला छोड़ दिया गया कि वो भारत के साथ जुड़ना चाहता है या पाकिस्तान के साथ जुड़ना चाहता है। Referendum in North West Frontier Province and Sylhet, Sylhet is a district in Bengal जो कि प्रेजेंटली असम के साथ है, would decide the fate of these areas.
मतलब आसाम उस समय आसाम के साथ था, नॉट प्रेजेंटली, लेकिन उस समय आसाम के साथ लगती हुई बाउंड्री है सेलेट की, और नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, इनको बोला गया, इनको भी खुली छूट दी गई कि आप रेफरेंडम कराइए और देखिए आपको भारत के साथ जुड़, जुड़ना है या पाकिस्तान के साथ। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। Since the Congress had conceded a unified India, all their other points would be met. Next plan में क्या बात थी कि कांग्रेस ने ये रुझान दिखा दिया है कि वो partition को मान जाएंगे। क्यों? क्योंकि मार्च में कांग्रेस ने जो है वो मार्च के बाद जब डिक्लेरेशन दी गई एक्चुअली तो जून के बाद, लेकिन डिक्लेरेशन जून में आई तीन जून को, उसके बाद जो है वो कांग्रेस ने माना कि हम partition के लिए असीड करते हैं। लेकिन लेकिन उससे पहले जब माउंटबेटन भारत आया था और उसने जब गांधी जी से, नेहरू जी से, पटेल जी से, जिन्ना से, सबसे जो है वो मीटिंग जब करी थी, तो वहां पर उसको ये बात लगने लगी थी कि कांग्रेस अब partition को मानने को तैयार है, इसीलिए उसने ये पॉइंट्स रखे थे। ठीक है, so since the Congress had conceded a unified India, all their other points would be met. Unified India के इंडिया का जो है वो उन्होंने पॉइंट अगर वापस लेने को जो है वो रुझान थोड़ा दिखाया था, उनकी बाकी सारी डिमांड्स जो है वो पूरी की जाएंगी। देखिएगा बाकी डिमांड्स क्या क्या है। Independence for princely states ruled out. Princely states के लिए जो इंडिपेंडेंस देने की बात की गई थी एटली की स्टेटमेंट में कि जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो चाहे तो अपने आप को आज़ाद घोषित कर सकती हैं, वो उनकी मर्जी है वो किसी प्रोविंस का हिस्सा बनना चाहते हैं या किसी या भारतीय संघ या पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं या नहीं, तो इस बात को खत्म किया जाए। यानी कि जो प्रोविंसेस हैं, जो प्रिंसलीज हैं, उनके पास उनके ऊपर ये जो है वो ऑब्लिगेशन हो जाएगा कि उनको ज्वाइन ही करना पड़ेगा, या तो भारत या तो पाकिस्तान। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा, independence for Bengal ruled out. Bengal को इंडिपेंडेंट किया जाएगा, बंगाल को इंडिपेंडेंट नहीं किया जाएगा। ठीक है, independence for Bengal ruled out का मतलब यह है कि बंगाल को इंडिपेंडेंट नहीं किया जाएगा, यानी कि एक अलग जो है वो शक्ति नहीं बनाया जाएगा, एक अलग जो है वो मतलब देश या अलग यूनियन जो है वो नहीं बनाया जाएगा। उसको प्रेशराइज किया जाएगा कि या तो वो भारतीय संघ का हिस्सा बने या तो वो पाकिस्तान का हिस्सा बने। ठीक है, नेक्स्ट चीज, accession of Hyderabad to Pakistan ruled out. Hyderabad जो पाकिस्तान के साथ जुड़ने जा रहा था, जो कह मतलब रुझान बना हुआ था कि पाकिस्तान की तरफ जुड़ेगा, उस पर रोक लगा दी गई। और माउंटबेटन ने बोला भी कि नहीं, हैदराबाद पाकिस्तान के साथ नहीं जुड़ेगा। क्यों? क्योंकि हैदराबाद बीच भारत में है, दक्कन भारत के दक्षिण वाले हिस्से में बीच में है बिल्कुल, और अगर वो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया तो बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट खड़े हो जाएंगे, बहुत सारे, और एडमिनिस्ट्रेशन चलाना मुश्किल हो जाएगा। कोस्टल लाइन कैसे देंगे, टेलीफोन कम्युनिकेशन, लोग आएंगे जाएंगे, तो दंगा बहुत बड़े लेवल पर हो जाएगा।
ठीक है, तो हैदराबाद भारत का हिस्सा रहेगा, हैदराबाद पाकिस्तान के साथ नहीं जुड़ेगा, ये बात भी ऐड की गई माउंटबेटन प्लान में। ठीक है, नेक्स्ट चीज freedom to come on August 15 1947। Freedom अगस्त 15 1947 में आएगी। वैसे तो 30 जून तक का समय दिया था 1948, ठीक है, और अक्टूबर तक का समय तो ये बताने के लिए था माउंटबेटन के पास कि किस तरह जो है वो ट्रांसफर करना है पावर को, लेकिन माउंटबेटन ने जल्दी से जल्दी किया सब कुछ, क्योंकि उसके पास खुली छूट थी, उसके ऊपर प्रेशर नहीं था, उसने जल्द से जल्द निपटाने की कोशिश करी। ठीक है, अब हम देखेंगे ये जल्द से जल्द जो उसने निपटाने की कोशिश करी है ना, भारतीयों को कितना नुकसान हुआ इससे, पाकिस्तान की जो जनता बनी उसके बाद उनको कितना नुकसान हुआ। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, a boundary commission to be set up if partition was to be affected. अगर partition जब किया जाएगा उसके लिए एक बाउंड्री कमीशन एस्टेब्लिश किया, तो इनफैक्ट दो बाउंड्री कमीशन एस्टेब्लिश हुए, एक जिसने बंगाल की, बंगाल का partition किया, ठीक है, और दूसरा जिसने भारतीय संघ से पाकिस्तान को अलग किया और पंजाब का partition किया। ठीक है, सो दो जो है वो बाउंड्री कमीशन एस्टेब्लिश हुए। Thus, the League's demand was conceded to the extent that Pakistan would be created and the Congress position on unity was taken into account to make Pakistan as small as possible. Mountbatten Plan में दो बातें बोली गई, मुस्लिम लीग की ये बात मान ली गई कि कांग्रेस बनाया जाएगा, सॉरी नॉट कांग्रेस, लेकिन पाकिस्तान बनाया जाएगा, और कांग्रेस की ये बात मान ली गई कि पाकिस्तान छोटे से छोटा बनना चाहिए, क्योंकि मुस्लिम लीग तो ये कह रहा था कि जो कच्छ वाला हिस्सा है वो भी उन्हें दे दो, पंजाब पूरा का पूरा हमें दे दो, कश्मीर पूरा हमें दे दो, ठीक है, और उस साइड जो है वो असम वगैरह ये पूरा हमें दे दो। मुस्लिम लीग तो यही कह रही थी, ठीक है। और भारत क्या कह रही थी, नहीं कश्मीर हमारे पास रहेगा क्योंकि हिंदू पॉपुलेशन बहुत है वहां पे, ठीक है, कच्छ हम तुम्हें नहीं देंगे, हिंदू पॉपुलेशन बहुत है, और असम का एरिया भी हम तुम्हें नहीं देंगे, हिंदू पॉपुलेशन ज्यादा है, ठीक है। तो माउंटबेटन ने यहां पर बीच का रास्ता निकाला कि पाकिस्तान बना देंगे लेकिन छोटे से छोटा पाकिस्तान बनाएंगे, ठीक है, जितना छोटा हो सके, as small as possible. Mountbatten's formula was to divide India but retain maximum unity. Divide करना है इंडिया को लेकिन रिटेन करनी है मैक्सिमम यूनिटी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट सवाल बनता है, किसने ये, किसकी जो है वो आइडिया था, ये किसका आइडिया था, तो माउंटबेटन का आइडिया था ये। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अगला पॉइंट आता है why Congress accepted the dominion status. पहली बात तो डोमिनियन स्टेटस क्यों मांगा, क्यों एक्सेप्ट किया कांग्रेस ने। The Congress was willing to accept dominion status despite its being against the Lahore Congress session. ठीक है, लाहौर का जो कांग्रेस सेशन था 1929 का, उसमें पूर्ण स्वराज, स्वराज की डिमांड हुई थी, लेकिन अब फिर से कांग्रेस जो है वो डोमिनियन स्टेटस मानने को तैयार हो गई थी। आइए देखते हैं, वैसे मैंने आपको समझा दिया है लेकिन देख लेते हैं। It would be, it would ensure a peaceful and quick transfer of power. अगर भारत अंग्रेजी डोमिनियन रहेगा तो अंग्रेजी एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी होगी पूरी की पूरी ट्रांसफर ऑफ पावर, ठीक है, तो वो जल्द से जल्द होगा। दूसरी चीज, it was more important for Congress to assume authority to check the explosive situation. Congress के लिए बहुत जरूरी था कि जल्द से जल्द अथॉरिटी उनके पास आए ताकि ये जो दंगा फैला हुआ है पूरे भारत में इसको वो रोक सके, क्योंकि जब तक कांग्रेस के पास डोमिनियन स्टेटस नहीं है या किसी भी तरह की शक्ति नहीं है तो वो इनको, इन दंगों को कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि उनके पास आर्मी और पुलिस को पूरी तरीके से एक्सरसाइज करने की शक्ति नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट चीज, it would allow for some much needed continuity in the bureaucracy and the army. Bharat में ब्यूरोक्रेसी चरमराई हुई थी अंग्रेजों की ही अगर बात करें, लेकिन कांग्रेस के लीडर्स को या जो अभी भविष्य, अभी जो, अ, भारत को जो सरकार, भारत में जो सरकार एस्टेब्लिश करनी थी या भारत में जो प्रशासन स्थापित करना था आज़ाद भारत का, राइट, वो भी बहुत कमज़ोर था, इसलिए अंग्रेज़ों की मदद चाहिए थी। इसलिए आज़ादी के बाद माउंटबेटन को बोला गया कि कुछ समय तुम रुक जाओ, इसीलिए डोमिनियन स्टेटस मान गए, क्योंकि जब तक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन जाता तब तक अंग्रेज रहेंगे, राइट, और उनका एडमिनिस्ट्रेशन रहेगा। एक बार कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार हो जाए पूरी तरह, फिर हम भारत को रिपब्लिक घोषित कर देंगे। ठीक है, तो एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत थी, अंग्रेजी आई या यूरोपियन आईसीएस अफसरों की भारत को ज़रूरत थी, यूरोपीय जो फोर्सेस हैं, आर्मी है, उसकी भारत को ज़रूरत थी, इसलिए डोमिनियन स्टेटस के लिए मान गई कांग्रेस। ठीक है, next point, for Britain the dominion status offered a chance to keep India in the Commonwealth even if temporarily, considering the economic strength, defence potential and the greater value of trade and investment in India. अब अंग्रेजों के लिए तो बहुत बढ़िया बात थी ये, क्यों? क्योंकि जितना ज्यादा समय तक भारत के साथ वो जुड़े रहेंगे उतना ज्यादा समय तक भारत से सैन्य मदद वो ले सकते हैं। उत-, जितना ज्यादा समय तक कॉमनवेल्थ का हिस्सा भारत रहा और उनकी डोमिनियन रहेगा, उतने समय तक भारत में खुले लेवल पर जो है वो ट्रेड कर सकते हैं वो। ठीक है, तो भारत का ट्रेड उनके लिए खुला रहेगा, भारत के सैनिक उनके लिए जो है वो उपलब्ध रहेंगे, तो चांदी ही चांदी अंग्रेजों की। इसलिए डोमिनियन स्टेटस देना अंग्रेजों के लिए भी फायदेमंद रहा और भारतीयों के लिए भी। ठीक है, पहले भारतीय डोमिनियन स्टेटस का विरोध क्यों कर रहे थे? क्योंकि जब 1929 में जब पूर्ण स्वराज की डिमांड की थी तब डोमिनियन स्टेटस को इसलिए मना कर दिया गया था क्योंकि तब गारंटी नहीं थी कि डोमिनियन स्टेटस के बाद आजादी मिलेगी या नहीं मिलेगी। लेकिन अब तो गारंटी थी ना कि आजादी मिलने ही वाली है, इसलिए डोमिनियन स्टेटस कुछ समय तक रह जाए तो फायदा ही रहेगा। ठीक है, अब देखते हैं आगे।
ऑल राइट, नेक्स्ट देखते हैं rationale for an early date, यानी कि इतनी जल्दबाजी क्या थी माउंटबेटन को, इतने जल्दी क्या थी कि 15 अगस्त को ही आज़ादी दी गई। ठीक है, माउंटबेटन को समय दिया गया था। अब देखिए क्या थी जल्दबाजी। Britain wanted to secure Congress agreement to the dominion status. पहली बात तो ब्रिटेन चाहता था कि जल्द से इतना ज़्यादा कांग्रेस के ऊपर प्रेशर डाला जाए कि वो जल्द से जल्द डोमिनियन स्टेटस के लिए हाँ कर दे, पहली चीज़। दूसरी बात, at the same time the British could escape the responsibility for communal situation. जल्द से जल्द आज़ाद इसलिए करना चाहता था क्योंकि जो कम्युनल दंगे हो रहे थे भारत में, जो हजारों के हिसाब से लोग मर चुके थे, उसकी जिम्मेदारी ब्रिटेन जो है वो अपने सर से हटाना चाहता था। इसलिए अब वो ब्लेम जो है वो अंग्रेज, अंग्रेज जो है वो भारतीयों के ऊपर डालना चाहते थे, इसलिए जल्द से जल्द पावर जो है वो दी जाए। प्लस कम्युनल दंगा जो हाथ से बाहर निकलता जा रहा था उसको कंट्रोल करना, आज नहीं तो कल अगर अंग्रेजी सरकार रह जाती तो उसको करना ही पड़ता, ठीक है, उसकी जिम्मेदारी बन जाती, तो वो जिम्मेदारी वो अपने ऊपर से हटाना चाहते थे, इसलिए जल्द से जल्द जो है वो शक्ति का हस्तांतरण करने की व्यवस्था की गई। नेक्स्ट चीज, the plan was to put into effect without the slightest delay. The legislative assemblies of Bengal and Punjab decided in favour of partition. अच्छा, अब देखिए जो माउंटबेटन प्लान में घोषणाएं की गई थी कि बंगाल और पंजाब की लेजिस्लेटिव असेंबलीज वोट करें, ठीक है, सिंध को जिम्मेदारी दी गई कि आपको किसे ज्वाइन करना है, उसके अलावा बलूचिस्तान और नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर प्रोविंस को बोला गया कि आप रेफरेंडम करा के देख लीजिए, तो उसके क्या-क्या नतीजे निकले देखिए, और जल्द से जल्द करवाया गया वो काम, ठीक है। The legislative assemblies of Bengal and Punjab decided in favour of partition. Bengal और पंजाब की लेजिस्लेटिव असेंबलीज ने partition के फेवर में फैसला दिया, ठीक है। Thus East Bengal and West Bengal joined Pakistan, West Bengal and East Punjab remained with the Indian Union. Bengal में से जो वेस्ट वाला हिस्सा है, वेस्ट बंगाल भारत में जुड़ गया, और ईस्ट बंगाल जिसको बांग्लादेश के नाम से जाना गया वो ईस्ट पाकिस्तान के रूप में उभर कर आया। और पंजाब में से ईस्ट पंजाब भारतीय संघ का हिस्सा बना और वेस्ट पंजाब जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया, जो कि प्रेजेंट डे सिचुएशन है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the referendum in Sylhet resulted in, in the incorporation of the district in East Bengal. ठीक है, सैलेट जो है वो किसमें जुड़ गया? ईस्ट बंगाल, यानी कि ईस्ट पाकिस्तान का हिस्सा बना, राइट। पाकिस्तान तो अभी बनना, बनना था, राइट, ध्यान रखिएगा, पाकिस्तान तो अभी बनना था, अभी ये प्रोविंसेस थे। प्रोविंस कौन सा है? बंगाल है, और बंगाल के दो हिस्से किए गए, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल। partition तो हुआ है, partition की घोषणा तो 15 अगस्त के बाद की गई है, ठीक है, partition की घोषणा 15 अगस्त के बाद की गई है, यानी कि कौन सा partition? जो देश का partition है, पूरे देश का, यानी भारतीय उपमहाद्वीप का जो partition किया गया है भारतीय संघ और पाकिस्तान में, वो तो 15 अगस्त के बाद, 15 अगस्त को की गई है वो घोषणा, ठीक है, या उसके बाद partition को जो है वो क्लेरिफाई किया गया है कैसे कैसे होगा। लेकिन प्रोविंसेस में बंटवारा पहले कर दिया गया। तो यही तो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जल्दबाजी क्यों है, इतनी जल्द जल्दी, इतना जल्दी जल्दी प्रोविंसेस को क्यों बांट दिया गया, ठीक है, या प्रोविंसेस जो हैं वो बंटवारे के लिए तैयार क्यों हो गई इतनी जल्दी। नेक्स्ट चीज देखिएगा, two boundary commissions, one in respect of each province, were constituted to demarcate the boundaries of the new provinces. ठीक है, कहां कहां पर? पंजाब और बंगाल के लिए दो क्या बनाई गई? Boundary commission. The referendum in North West Frontier Province decided in favour of Pakistan, the provincial Congress refraining from the referendum. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में जो रेफरेंडम हुआ उसमें जनता ने किसमें जुड़ने के लिए सहमति दी? पाकिस्तान में, और कांग्रेस ने इस रेफरेंडम में पार्टिसिपेट नहीं किया, जबकि कांग्रेस की वहां पर सरकार थी। ठीक है, तो आप यहां पर देख रहे हैं कांग्रेस का रुझान था partition कराने के तरफ। ठीक है, ये मैं आगे आपको एक partition पे एक माइक्रो एनालिसिस दूंगा, बहुत डिटेल में हम partition को समझेंगे। आज मैं केवल आपको ओवरव्यू फाउंडेशन बना रहा हूं, इसलिए मैं ज्यादा डेप्थ में नहीं जा रहा, क्योंकि मैं आगे जो है वो डेप्थ वाला टॉपिक लाना चाहता हूं, इसलिए फाउंडेशन में, क्योंकि partition अपने आप में एक इतना लंबा टॉपिक है कि उसमें बहुत सारे चीज़ों को कवर करना है। मुझे पहले तो जो कम्युनल डिसहार्मनी है वो कैसे क्रिएट हुई है पहले तो वो समझाना पड़ेगा, तो पहले उस टॉपिक को कवर करेंगे हम, और फिर एक बार माइक्रो एनालिसिस लेकर आऊंगा मैं केवल केवल और केवल partition के ऊपर। ठीक है, और उसके मतलब वो फिर हम एक माइक्रो एनालिसिस की तरह देखेंगे कि उस समय क्या असर हुए, उस असर रहा partition का, और प्रेजेंट तक वो चीज़ कैसे जो है वो असर डालती चली आ रही है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, Balochistan and Sindh threw in their lot with Pakistan. Balochistan, Balochistan और सिंध ने एक्सेप्ट किया कि वो किसका हिस्सा बनेंगे? पाकिस्तान का। अब आता है इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट। ठीक है, माउंटबेटन प्लान, पहले तो माउंटबेटन आया भारत, माउंटबेटन ने जायजा लिया भारत की सिचुएशन का, माउंटबेटन इंग्लैंड गया, वहां से सहमति लेकर आया एटली की, और भारत में आके उसने डिक्लेयर किया माउंटबेटन प्लान। अब उस माउंटबेटन प्लान को सबने जो है वो अपनी एक्सेप्टेंस दी। सब किस किसने, मतलब माउंटबेटन प्लान में जो बातें बोली गई थी ना कि एक कमीशन लाया जाएगा, बाउंड्री कमीशन, और उसके अलावा जो है वो partition के लिए रेफरेंडम्स कराए जाएंगे, वोटिंग कराई जाएगी, वो सारी चीज़ें हो गई। अब माउंटबेटन ने इंडियन, अब जो है वो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो है वो कहाँ आया? ब्रिटेन की पार्लियामेंट में, और फिर वो भारत पे कब लागू हुआ? 15 अगस्त को। ठीक है, आइए देखते हैं।
On 5th July 1947, the British Parliament passed the Indian Independence Act, which was based on Mountbatten Plan, and the act got royal assent on July 18, 1947. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट सवाल। 5 जुलाई 1947 ब्रिटिश पार्लियामेंट से पास होता है और 18 जुलाई 1947 जो ब्रिटेन के शासक हैं वो उसको फाइनली एक कानून बनाने की जो है वो फाइनल एसेंट प्रोवाइड करते हैं। और ये पूरा का पूरा बेस्ड किस पर है? माउंटबेटन प्लान पर। और माउंटबेटन प्लान क्या है कि भारत का क्या किया जाएगा? विभाजन। ठीक है, next point, the act was implemented on August 15 1947। ठीक है, ये एक्ट इंप्लीमेंट कब हुआ है? 15 अगस्त 1947। The act provided for the creation, अब इस एक्ट में था क्या क्या? The act provided for the creation of two independent dominions of India and Pakistan with effect from 15 August 1947. दो इंडिपेंडेंट डोमिनियन बनेंगी, पाकिस्तान और इंडिया, कब से? 15 अगस्त 1947 के बाद। नेक्स्ट चीज, each dominion was to have a governor general to be responsible for the effective operation of the act. Indian Independence Act 1947 ठीक से ऑपरेट किया जाए, दोनों डोमिनियंस में एक एक गवर्नर जनरल एस्टेब्लिश किया जाएगा। अब वो गवर्नर जनरल कौन रहेगा, ये एक और तथ्य की बात है, ठीक है, डायरेक्ट फैक्ट है। तो जो कांग्रेस है उसने कहा माउंटबेटन, लॉर्ड माउंटबेटन को, वैसे तो पहले यही, अ, जो है वो आशंका रखी जा रही थी कि लॉर्ड माउंटबेटन दोनों के लिए वॉइसरॉय बने, है ना, जॉइंट वॉइसरॉय या जॉइंट गवर्नर जनरल बने पाकिस्तान और भारत के लिए। लेकिन बाद में माउंटबेटन, कांग्रेस ने माउंटबेटन को कहा कि आप हमारे जो है वो, अ, गवर्नर जनरल बने रहिए जब तक हम जो है वो एक स्थायी एडमिनिस्ट्रेशन खुद का सेटअप ना कर लें, ठीक है। और पाकिस्तान में जिन्ना ने कहा कि नहीं मैं बनूँगा गवर्नर जनरल, ठीक है। तो पाकिस्तान में गवर्नर जनरल कौन बने? जिन्ना, ठीक है। और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आगे। The constituent assembly of each new dominion was to exercise the powers of the legislature of that dominion and existing central legislative assembly and the council of states were to automatically dissolved. अब सिंपल सी बात है, अगर अंग्रेज जो है वो जा रहे हैं, इंडिपेंडेंस दे रहे हैं, तो जो अंग्रेजी सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी और अंग्रेजी काउंसिल ऑफ स्टेट्स थी वो डिसॉल्व हो जाएँगी ऑब्वियसली, ठीक है, वो हो गई डिसॉल्व। और उसकी जगह पर जो भारतीय, ठीक है, जो एग्जिस्टिंग जो भारतीय हैं उनको दी गई, यानी कि जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली है वो संभालेगी दोनों डोमिनियन को।
यानी कि जो पाकिस्तान की डोमिनियन है उसके लिए कंस्टिट्यूएंट असेंबली अलग रहेगी, भारत के लिए कंस्टिट्यूएंट असेंबली अलग रहेगी। भारत में जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी वो डिसॉल्व हो जाएगी, यानी जितने भी अंग्रेजी उसमें ऑफिशियल मेंबर्स थे वो हट जाएंगे, ठीक है। और उसके अलावा जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबलीज है वहाँ के जो ऑफिशियल मेंबर्स थे वो हट जाएंगे, उनके जो प्रोविंसेस में जो गवर्नर है उनकी पोस्ट जो है वो नल हो जाएंगी, वॉइड हो जाएंगी उनकी पोस्ट। तो ये तो ऑब्वियसली बात है। For the transitional period that is till a new constitution was adopted, each dominion, the governments of the two domi-, governments of the two dominions were to be carried on in accordance with Government of India Act 1935. जब तक अपना अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना लेते, ये पॉइंट मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, जब तक अपना अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना लेते तब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लागू रहेगा, ठीक है। सो दैट मीन्स 1950 तक भारत में क्या लागू रहा, कौन सा भारत में कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा लागू रहा, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लागू रहा। कब तक? 26 जनवरी 1950 तक। तो ये बात ध्यान रखनी है आपको। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अगला पॉइंट आता है आपका, As per the provisions of Indian Independence Act 1947, Pakistan became independent on August 14, while India got its freedom on August 15, 1947. अब ये भी थोड़ा से रोचक सी कहानी है। पाकि वैसे तो 14 अगस्त को ही दोनों को आज़ाद किया जाना था, लेकिन आ, कुछ पंडितों ने जवाहरलाल नेहरू को कहा कि 14 अगस्त जो है वो, अ, शुभ नहीं है दिवस, एक दिन बाद में जो है वो आप आज़ादी जो है वो मतलब अपने लिए एक दिन बाद में भारत को आज़ाद करवाइए, ठीक है। तो 14 की जगह 15 को किया गया, लेकिन सेलिब्रेशन 14 की इवनिंग को शुरू हो गई थी। और जो वो वेरी फेमस, अ, जो स्पीच है वो रात के 12 बजे दी गई है, ठीक है, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी वाली, ठीक है, इंडिया विल अवेक। तो वो जो स्पीच है वो रात के 12 बजे दी गई है और झंडा तिरंगा जो है वो रात के 12 बजे के बाद फहराया गया है, ठीक है, जब 15 तारीख शुरू हो गई और हवन वगैरह जो है वो 14 तारीख की शाम को ही होने लग गए थे। तो ये मैं आपको partition, मैंने आपको बोला ना partition जो है वो माइक्रो एनालिसिस जब कराऊंगा ना तो इस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा, जो कहानी, ताकि आपको कहानी जो है वो ठीक से दिमाग में सेट हो, ठीक है। इस तरह की छोटी-छोटी बातें, बहुत सारी ऐसी रोचक कहानियां हैं, बहुत सारे किस्से हैं, ठीक है, उनको मैं डिटेल में समझाऊंगा आगे। नेक्स्ट चीज देखिएगा, M A Jinnah became the first governor general of Pakistan. बहुत डायरेक्ट सवाल है, गवर्नर पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कौन बने? तो एम ए जिन्ना। क्यों? क्योंकि एम ए जिन्ना ने बोला कि मैं बनूंगा गवर्नर जनरल और कोई नहीं, ठीक है। India however decided the request, decided to request Lord Mountbatten to continue as the governor general of India. Bharat के गवर्नर जनरल कौन बने? लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है।
अच्छा, अब ये जो बाल्कनाइजेशन वाला जो फंडा है ना, वो देखिए क्या है, प्लान बल्कान क्या था, ये जो बल्कनाइजेशन है उसको एक बार समझते हैं। Between March and May 1947, Mountbatten decided that the Cabinet Mission Plan had become untenable and formulated an alternative plan. मार्च और मई 1947 के बीच में, यानी कि अपनी जून वाली डिक्लेरेशन से पहले, ठीक है, एक जो है वो प्लान आया था माउंटबेटन के दिमाग में जो कि अप्लाई नहीं हो पाया। तो प्लान बाल्कन जो है वो कभी भारत में लागू हुआ ही नहीं, क्योंकि नेहरू ने बहुत बहुत जो है वो जोर शोरों से विरोध किया था और माउंटबेटन को वो वापस लेना पड़ा। वैसे मैंने आपको प्लान बाल्कन या बाल्कनाइजेशन बता दिया है कि भारत के प्रोविंसेस को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देना, यानी जो एटली की डिक्लेरेशन है उसको कैरी रखना, जो क्रिप्स की डिक्लेरेशन, क्रिप्स ने जो अनाउंसमेंट करी थी या क्रिप्स जो अपने साथ, अ, पॉइंट्स लेकर आया था उसके जस्ट अपोजिट करना, ठीक है। पॉइंट देखिएगा, Between March and May 1947, Mountbatten decided that the Cabinet Mission Plan had become untenable and formulated an alternative plan. This plan envisaged the transfer of power to separate provinces or to a confederation if formed before the transfer, with Punjab and Bengal given the option to vote for partition of their province. इसमें इस जो है वो प्लान में क्या बोला गया, बाल्कन प्लान में, कि ट्रांसफर ऑफ पावर कर दिया जाएगा सेपरेट प्रोविंसेस को, ठीक है। अगर भारतीय संघ जो है वो नहीं बन पा रहा है या अगर लीडिंग पार्टीज जो है वो कोई एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में कामयाब नहीं हो पा रही हैं, तो शक्ति का ट्रांसफर कर दिया जाएगा किसे, प्रोविंसेस को दे दी जाएगी शक्ति, ठीक है। अब अगर प्रोविंसेस को आजाद कर देंगे आप, इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल शक्तियां बना देंगे, तो बाल्कनाइजेशन ही हो गया ना, यानी कि छोटे-छोटे पॉकेट्स बन गए पॉलिटिकल और वो आपस में लड़ेंगे, उसका फायदा उठाना आसान हो जाएगा अंग्रेजों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट चीज, the various units thus formed along with princely states rendered independent by lapse of paramountcy would have the option of joining India or Pakistan or remaining separate. यहां पर उनके पास ऑप्शन होगा, या तो वो इंडिया को ज्वाइन करें, पाकिस्तान को ज्वाइन करें, या वो सेपरेट हो जाएं, प्रिंसलीज को बोला गया, ठीक है। नेक्स्ट चीज, the plan was quickly abandoned after Nehru reacted violently to it, ठीक है। प्लान को अबेंडन कर दिया गया जब नेहरू ने खुलकर विरोध किया इसका, ठीक है। तो ये कभी प्लान लागू हो ही नहीं सका। नेक्स्ट देखते हैं प्रॉब्लम्स ऑफ अर्ली विड्रॉल। अब ये जो जल्द से जल्द अंग्रेज चले गए हैं भारत से, इससे क्या-क्या समस्याएं खड़ी हो गई, आइए वो देखते हैं। पहला पॉइंट देखिएगा, the breakneck speed of events under Mountbatten caused anomalies in arranging the details of partition and totally failed to prevent Punjab massacre.
बहुत जल्द तीन तारीख को उसने घोषणा करी, तीन जून को, पंद्रह अगस्त को उसने आजाद कर दिया देश, राइट। पंद्रह अगस्त को जो है वो आजादी घोषित कर दी। इतने में partition भी होना है, जनता को बताना भी है गांव-गांव जाकर कि अब आप इस देश के नागरिक नहीं रहे, उस साइड जाइए, ठीक है। अगर जाना चाहते हैं तो, अगर रहना चाहते हो तो यहीं रहिए, और अगर जाना चाहते हैं तो भारत में जाइए, या भारत की जनता को बोला गया कि पाकिस्तान चले जाइए। तो लोग, लोगों तक तो खबर पहुँची ही नहीं कि partition हो भी गया, गांव-गांव तक तो खबर पहुँची नहीं। इससे हुआ क्या, इससे आज़ादी के बाद जब लोग इधर-उधर जाने लगे, यानी कि जो बॉर्डर्स हैं लोगों ने जब क्रॉस किए तो खून खराबा हुआ बहुत बड़े लेवल पर, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, there were no transitional institutional structures within which partition problems could be tackled. Partition के बाद जो समस्याएँ होने वाली थी कि किसकी जमीन बिकेगी। अब मान लीजिए कोई मुल्तान का व्यक्ति है, हिंदू, अगर वो ट्रेडर है और अगर वो partition के बाद भारत आना चाहता है, पाकिस्तान नहीं रहना चाहता है, तो कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई इंस्टीट्यूशन ऐसा नहीं है जो उसकी वहां की एसेट्स को लिक्विडेट कर सके, यानी वहां पर उसकी जितनी भी भूमि है उसके बदले में उसको पैसा मिल सके। That means वहां पर अपनी भूमियाँ छोड़कर मुल्तानियों को दिल्ली आना पड़ा, ठीक है। दिल्ली में उस समय जो है वो बहुत मुल्तानी आकर बसे हैं, और not just Delhi लेकिन बहुत सारे क्षेत्र में, एंड not from just Multan, लेकिन पाकिस्तान के लगभग हर क्षेत्र से हिंदुओं का माइग्रेशन हुआ ही है, ठीक है। और कोई इंस्टीट्यूशन नहीं था इस माइग्रेशन को जो है वो जस्टिफाई करने के लिए कि माइग्रेशन जो है वो सही हो रहा है, गलत हो रहा है, कौन आ सकता है, कौन नहीं आ सकता है, किसकी प्रॉपर्टी जो है वो कितना पैसा मिलेगा। तो लोगों को ज़मीनें, घर, अपनी प्रॉपर्टीज, यानी कि अपनी अचल संपत्ति छोड़कर आना पड़ा, यानी अपनी इमूवेबल जो पोजेशंस थी उनकी, ज़मीनें थी, उनके जो घर थे, उनको छोड़कर आना पड़ा, और जो चीज़ें वो सामान अपने साथ ला सकते थे वो लेकर आए, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, Mountbatten had hoped to be the common Governor General of India and Pakistan, thus providing the necessary link, but Jinnah wanted the position for himself in Pakistan. दूसरी चीज, माउंटबेटन चाहते थे कि मैं खुद जो है वो दोनों हाथों में लड्डू रखूँ, पाकिस्तान से भी रिलेशन बना के रखूँ और इंडिया से भी, लेकिन जिन्ना एक साइड अड़ गए कि नहीं मैं बनूँगा। नेक्स्ट चीज, there was a delay in announcing the Boundary Commission award under Radcliffe. Though the award was ready by August 12, 1947, Mountbatten decided to make it public after the August, August 15 so that the British could escape all responsi-, responsibility of disturbances. बंटवारा हो चुका था 12 अगस्त तक। रेड क्लिफ के अंडर जो बाउंड्री कमीशन एस्टेब्लिश हुआ था उसने बंटवारा कर दिया था 12 अगस्त तक, लेकिन अंग-, माउंटबेटन ने घोषणा नहीं करी बंटवारे की। क्यों? क्योंकि अगर 12 अगस्त को घोषणा करते तो लोगों की, लोगों का माइग्रेशन शुरू हो जाता, और फिर जो भी समस्याएँ होती उस माइग्रेशन में उसका जिम्मा किस पर आता? अंग्रेजों पर।
और अंग्रेज जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं चाहते थे, वो जो खून खराबा होने वाला था उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने सर नहीं चाहते थे, इसीलिए आज़ादी के बाद तक उन्होंने रोक के रखा। ठीक है, देश आज़ाद हो गया और उसके दोनों देश आज़ाद हो गए, और फिर उसके बाद बताया लोगों को कि आप जो है वो अब आप आपके पास जो है छूट है कि आप दूसरे देश में जा सकते हैं, राइट। दैट मीन्स अब जो ये देश है ये अलग हो गए हैं दो। तो जो गांव की जनता है जो कि रिमोट क्षेत्र में रहती है उनको तो क्या पता है, उनके पास आके एक दिन कोई व्यक्ति खादी कपड़े में आकर बोल रहा है कि अब तुम्हें, तुम्हारे पास मौका है, दो दिन तीन, दो तीन दिन का टाइम है, जान बचा सकते हो तो भाग जाओ, नहीं तो आके तुम्हें मार दिया जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों साइड हुआ, ऐसा नहीं है कि केवल पाकिस्तान में हुआ ऐसा, भारत में भी हुआ ऐसा। ठीक है, तो ये जो partition के समय खून खराबा हुआ है, जो एडमिनिस्ट्रेशन चरमराया है, जो इकोनॉमिक लॉस हुआ है, उसकी जिम्मेदारी अंग्रेज अपने सर नहीं चाहते थे, इसीलिए उन्होंने जो अवार्ड है, यानी कि अवार्ड के रूप में, यानी कि वो अपनी तरफ से दे रहे हैं partition, तो इसलिए अवार्ड शब्द का यूज करते हैं वो। तो जब partition का या जो ये बाउंड्री अवार्ड है इसकी घोषणा 12 तारीख को नहीं की गई, जबकि 12 तारीख को ये तैयार हो गया था। ठीक है, 15 अगस्त के बाद की गई। नेक्स्ट देखिएगा, why Congress accepted the partition. अगला सवाल आता है हमारे आगे कि कांग्रेस ने इस partition को फिर एक्सेप्ट क्यों किया? जब कांग्रेस इतना विरोध में ही थी partition को एक्सेप्ट करने के, तो फाइनली कांग्रेस ने partition को एक्सेप्ट किया ही क्यों? यहां पर जवाब बिल्कुल सिंपल सा यह बनता है कि कांग्रेस के पास और कुछ चारा था भी नहीं, क्योंकि दंगा बढ़ता जा रहा था, लोग, लोग जो है वो दिन प्रतिदिन मरते जा रहे थे। अंग्रेजी सरकार ने जो सिस्टम सेट किया था ना partition, या भारत में हिंदू मुस्लिम जो दंगे, दंगे होते रहे, उसका जो सिस्टम अंग्रेजी सरकार ने सेट किया था वो अपने क्लाइमैक्स पर पहुंच गया था, और उसका क्लाइमैक्स था partition. ठीक है, हिंदू मुस्लिम एकता नहीं रहेगी, सो दैट मीन्स हिंदू राष्ट्र अलग होगा, मुस्लिम राष्ट्र अलग होगा। ये जो नोशन, दो अलग राष्ट्र का नोशन जो लोगों के मन में धीरे-धीरे बैठ गया था, वो फाइनली क्लाइमैक्स में पहुंचा 1946 के बाद। ठीक है, 1946 के बाद जो कम्युनल दंगे, कम्युनल दंगे हुए हैं, वहां से जो है वो ये बात इनेविटेबल हो गई कि अब तो बांटना ही पड़ेगा, अदरवाइज दंगे होते जाएंगे, लोग मरते रहेंगे। ठीक है, तो पहला पॉइंट देखिएगा, the Congress was only accepting the inevitable due to the long term failure to draw the Muslim masses into the national movement. Congress की हार कहां हुई कि कांग्रेस जो है वो मुस्लिम जनता को नेशनल मूवमेंट में, यानी कांग्रेस के जो नेशनल मूवमेंट है उसमें जोड़कर नहीं रख सके।
अंग्रेज जो फूट डालने की नीति थी वो अंग्रेज उसमें कामयाब हो गए। कांग्रेस उस फूट डालने की नीति को जो है वो उसको रिवर्ट नहीं कर सके। ठीक है, सेकंड चीज, the partition reflects the success failure dichotomy of Congress led anti imperialist movement. Success failure dichotomy क्या है? यानी कि कांग्रेस जो है वो सक्सेस दिलाई, कांग्रेस, कांग्रेस की सक्सेस ये है कि कांग्रेस ने आजादी दिलाई, लेकिन कांग्रेस का फेलियर ये है कि कांग्रेस की वजह से partition हो गया। ठीक है, मतलब अगर कांग्रेस सबसे बड़ी शक्ति थी तो उनकी जिम्मेदारी बनती है ना, partition उन्हीं की वजह से हुआ है कहा जा सकता है। ठीक है, तो ये सक्सेस फेलियर डाइकोटॉमी कहा गया कांग्रेस का। तो सक्सेस तो रही, आजादी तो मिली, लेकिन partition भी हो गया। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the Congress had two fold task. पहला था structuring diverse classes, communities, groups and regions into a nation और securing independence for this nation. Bharat जैसे इतने diverse, multi ethnic, multilingual, multi religious, multi cultural, geographical जो एरिया है पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, उसको जोड़कर एक राष्ट्र बनाना, उसमें से नेशन बनाना एक बहुत बड़ा बड़ा चैलेंज था। तो पहला चैलेंज तो ये था, और दूसरा उस राष्ट्र को आजादी दिलवाना। पहला राष्ट्र को जोड़ना, दूसरा राष्ट्र को आजादी दिलाना। तो सक्सेस क्या रही कांग्रेस की कि आजादी तो दिला दी लेकिन राष्ट्र को जोड़कर नहीं रख सके, partition हो गया। ठीक है, While the Congress succeeded in building up sufficient national consciousness to exert pressure on British to quit India, it failed to complete the task of welding the nation, especially in integrating the Muslim into the nation. जो मैंने समझाया वही पॉइंट है ये। ठीक है, जनता को इतना जागरूक तो किया उन्होंने कि अंग्रेजों को भारत से, भारत छोड़कर जाना पड़ा, लेकिन मुस्लिम्स को जो है वो नहीं जोड़कर रख सके। नेक्स्ट चीज, only an immediate transfer of power could forestall the spread of direct action and communal violence. The virtual collapse of interim government also made the notion of Pakistan appear non-avoid, uh, unavoidable. ठीक है, यहां पर क्लियर हो जाता है कि जैसे कि मैंने पहले भी बोला ना, और के, अ, मेनन साहब ने भी बोला था कि जल्द से जल्द ट्रांसफर ऑफ पावर हो जाए, जल्द से जल्द डोमिनियन स्टेटस मिल जाए ताकि ये दंगा कंट्रोल किया जा सके। और अगर और उसके बाद जो है वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट ने भी कहा था ठीक है, कृपलानी साहब ने क्या कि पाकिस्तान जो है वो partition कर दो ताकि कम्युनल दंगे रुकें एटलीस्ट। ठीक है, तो पाकिस्तान में जो, पाकिस्तान का जो बंटवारा है या जो partition है वो इनेविटेबल हो चुका था। अंग्रेजों ने उसकी नींव अठारह सौ अट्ठावन में ही रख दी थी और उसके बाद मुस्लिम लीग बनने से वो ऑफिशिएट हो गया और फाइनली जो है वो क्लाइमेक्स उसको देखने को मिलता है हमें 15 अगस्त को। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आएगा, the partition plan ruled out independence for the princely states which could have been a greater danger to Indian unity as it would have meant balkanization of the country. अब partition प्लान में क्या कर दिया गया था, रूल आउट कर दिया गया था किस प्रोविजन को, कि जो प्रिंसलीज हैं उनको आज़ादी है कि वो अपने आप को एक सेपरेट जो है वो पॉलिटिकल एंटिटी के तौर पे एस्टेब्लिश कर सकते हैं। ठीक है, इस प्रोविजन को हटा दिया गया था और इसकी जगह प्रोविजन डाल दिया गया था कि उनके ऊपर ऑब्लिगेशन है कि वो या तो वो भारतीय संघ में जुड़ेंगे या तो वो पाकिस्तान के साथ जुड़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चीज, acceptance of partition was only a final act of the process of step by step concessions to the League's championing of a separate Muslim state. यानी कि partition जो हुआ है ना वो अचानक से नहीं हुआ। Partition जो है वो पूरा जो स्टेप बाय स्टेप चला जा रहा था, उसका स्टेप बाय स्टेप जो चल रहा था प्रोसेस किस चीज का, कि धीरे धीरे मुस्लिम लीग की तरफ शक्ति बढ़ती जा रही थी, partition की तरफ कदम बढ़ते जा रहे थे, उसका अंतिम कदम था partition. तो उससे पहले कैसे कैसे ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ है वो देखिएगा। ठीक है, पहला पॉइंट है during Cripps mission 1942 autonomy of Muslim majority provinces. पहला पॉइंट तो ये है, क्रिप्स मिशन में मुस-, मुस्लिम प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी प्रोवाइड करना। दूसरी चीज, during Gandhi Jinnah talks in 1944 March में Gandhi accepted the right of self determination of Muslim majority provinces. Gandhi Jinnah talks में गांधी जी ने बात मानी सेल्फ डिटर्मिनेशन वाली, कि जो मुस्लिम जनता है उसके पास हक होना चाहिए उनको डिसाइड करने का कि वो किसके साथ जुड़ना चाहते हैं। तो मुस्लिम जनता किसके कंट्रोल में? मुस्लिम लीग के कंट्रोल में। ठीक है, तो जो मुस्लिम लीग चाहेगी, तो इनडायरेक्टली गांधी जी ने बात मान ली, यानी उस डायरेक्शन में गांधी जी ने भी कदम बढ़ाने शुरू कर दिए कि पाकिस्तान जो है वो अलग तुम कर लो। नेक्स्ट चीज, after the cabinet mission plan 1946, Congress conceded the possibility of Muslim majority province setting up a separate constituent assembly. Cabinet mission plan में group A, group B, group C में बांटा गया था। जब कांग्रेस ने इस चीज को मान लिया तो वहीं पर ही कांग्रेस ने इशारा दे दिया कि अलग कर लो तुम अब। क्यों? क्योंकि अलग कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनाने का मतलब क्या है कि धीरे-धीरे उसी तरफ कदम जो है वो बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, partition की तरफ। नेक्स्ट चीज, later the Congress accepted without demer the growing the grouping was compulsory in December 1946। December 1946 में कंपलसरी ग्रुपिंग को भी मान लिया कांग्रेस ने, ठीक है। Official reference to Pakistan came in March 1947 when CWC, Congress Working Committee resolution, stated that Punjab and by implication Bengal must be partitioned if the country was divided. ठीक है, और 3 जून का जो प्लान है यानी माउंटबेटन प्लान है उसको तो कांग्रेस ने एक्सेप्ट कर ही लिया। ठीक है, तो ये जो अंतिम 2-3 पॉइंट है इसमें क्लियर होता है, मार्च 1947 में कांग्रेस की वर्किंग कमेटी ने बात क्लियर कर दी कि बंगाल और पंजाब का partition करना ही पड़ेगा अगर पाकिस्तान बन रहा है। तो that means, that means ये कि 1946 की जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनी है, दिसंबर जनवरी में जो इलेक्शन हुए हैं, ठीक है, 46 47 में, सॉरी 45 46 में, और उसके बाद जो पूरा ये प्रोसीजर चला है यानी कि कम्युनल जो डिसहारमनी फैली है, इसके बाद जो है वो फैसला कांग्रेस को लेना जो है वो क्लियर हो गया था कि partition करना है, क्योंकि कांग्रेस के खुद के प्रेसिडेंट ने बोल दिया था कि partition कर दो, कोई बात नहीं, ठीक है। और 3 जून का जो प्लान है यानी माउंटबेटन प्लान में फिर फाइनली कांग्रेस ने मान ही लिया partition को, इनफैक्ट गांधी जी ने मान लिया। अब देखते हैं कांग्रेस ने कैसे जो है वो सफाई दी इस चीज की। While loudly asserting the sovereignty of Constituent Assembly, the Congress quietly accepted compulsory grouping and accepted the partition. क्या क्या मान लिया? कंपलसरी ग्रुपिंग मान ली और partition को एक्सेप्ट कर लिया। किसने? कांग्रेस ने। Most of all because it could not stop the communal riots. क्यों मान लिया? क्योंकि ये सांप्रदायिक दंगे नहीं रोक पा रहे थे। There was nevertheless much wishful thinking and lack of appreciation of the dynamics of communal feeling by the Congress, especially in Nehru, who stated at the various times, देखिए नेहरू के एक स्टेटमेंट देखिएगा, once the British left, Hindu-Muslim differences would be patched up and a free united India would be built up. अब ये जो कम्युनल दंगे हैं ना, इस चीज को बहुत कम आंक रहे थे, या तो कम आंका जा रहा था कांग्रेस के लीडर्स द्वारा, या तो अपनी इनसिक्योरिटीज वो खुलकर बता नहीं रहे थे कि वो इन कम्युनल दंगों से बहुत ज्यादा जो है वो इंटिमिडेटेड है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू इनफैक्ट रिपीटेडली बोले जा रहे थे कि ये जो कम्युनल दंगे हैं ये अंग्रेजों की वजह से हैं, एक बार अंग्रेज चले जाएंगे उसके बाद हम सिचुएशन को हैंडल कर लेंगे, लेकिन ऐसा था नहीं। ठीक है, जो कम्युनल दंगे हैं यानी जो सांप्रदायिक दंगे हैं या जो हिंदू मुस्लिम अनेकता है, जो बैर है हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी के बीच में, वो काफी बड़ा हो चुका था अब। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, partition is only temporary, ऐसा कहा गया नेहरू द्वारा। उसके अलावा partition would be peaceful once Pakistan was conceded and was there to fight for. Partition peaceful होगा, कांग्रेस के लीडर्स ऐसे बोल रहे थे कि partition अगर होगा ना तो वो पीसफुल होगा, अगर एक बार पाकिस्तान भी मान जाए कि partition किस तरह का करना है। लेकिन माउंटबेटन ने 15 अगस्त तक तो बताया ही नहीं कि partition कितना कितना partition हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा, The communalism of the 1920s and 1930s was different from that of 1940s. Now it was an all-out effort for an assertive Muslim nation. 1920 और 1930 का जो कम्युनल दंगा था ना, वो छोटे लेवल पर हिंदू मुस्लिम के दंगे हुआ करते थे, लेकिन 1940 के दशक में जो कम्युनल दंगे हुए हैं वो केवल एक अलग मुस्लिम राष्ट्र की डिमांड के लिए हुए हैं। तो ये डिफरेंस हमें दिखता है, इस पर एक डिटेल सवाल भी बनता है, ठीक है, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इस एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट पर। ठीक है, Congress leadership underestimated the potential of this type of communalism. ठीक है, कांग्रेस लीडरशिप को लगा, जैसे कि नेहरू की इन स्टेटमेंट से व्यक्त होता है, कि वो दंगे को कंट्रोल में कर लेंगे, लेकिन दंगे जो है वो partition करवा कर छोड़ा उन दंगों ने। अंत में देखते हैं गांधी जी की हेल्पलेसनेस, उनकी जो है वो मजबूरियां क्या थी। Gandhi felt helpless because there had been a communi-, communalization of the people. He had no option but to accept partition because the people wanted it. How could there be a movement to fight communalism involving a communalized people? He asked the congressmen, however, not to accept it in their hearts. Gandhi ji के साथ समस्या ये थी कि जनता, जिसको गांधी जी, जिस जनता को गांधी जी प्रेरित करना चाहते थे कि आप जो है वो सांप्रदायिक दंगों में ना पड़े, वो जनता सांप्रदायिक हो चुकी थी, गुटों में बट चुकी थी, पहली बात। दूसरी बात, जो गांधी जी के जो सबॉर्डिनेट्स थे, जो गांधी जी के शिष्य थे, नेहरू और पटेल, उन्होंने गांधी जी की बातें मानना बंद कर दी थी। ठीक है, वो गांधी जी के डायरेक्ट ऑर्डर्स को जो है फॉलो करना बंद कर दिया था उन्होंने, और वो भी इस डायरेक्शन में काम करने लग गए थे कि वो मान जाए, राइट। दैट मीन्स कि कंस्ट्रक्टिव काम उन्होंने करने बंद कर दिए थे। ठीक है, अगर partition हो रहा है तो होने दो, ठीक है, जल्द से जल्द इस सिस्टम को, यानी कि जल्द से जल्द ये जो कम्युनल दंगे हैं इसको दबाने के प्रति उन्होंने काम किया। उसके अलावा गांधी जी ने अपील यही करी सभी लीडर्स से कि partition अगर हो रहा है लेकिन अपने दिल में partition मत होने देना, ठीक है, दो देश अगर बन रहे हैं लेकिन आपको जुड़े रहना है, यानी हार्मनी के साथ रहने का सिचुएशन जो है वो एस्टेब्लिश करने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, तो यहां पर आज हमारा खत्म होता है partition टॉपिक पूरा। तो फ्रीडम और partition के लेकर हमने ज्यादातर कॉन्सेप्ट समझा और ज्यादा से ज्यादा फैक्ट जो है वो हमने इकट्ठा करने की कोशिश की है।
आज हमने करा दिया देश को आज़ाद, अब इसके बाद हमारा शुरू होगा पोस्ट इंडिपेंडेंस। लेकिन उससे पहले, पोस्ट इंडिपेंडेंस में जाने से पहले मैं एक बार विश्व इतिहास का जो है वो थोड़ा सा आपको नज़ारा दिखाना चाहूँगा, विश्व इतिहास क्या है, उसके बाद हम पोस्ट इंडिपेंडेंस में एंटर करें तो सही रहेगा। ठीक है, आज का टॉपिक अगर आपको बढ़िया लगा, जो चीज़ें आपको समझ आई, नहीं समझ आई, मुझे कमेंट में बताइएगा। जो मैंने सवाल बीच बीच में पूछे हैं उनके जवाब मुझे कमेंट में दीजिएगा। पिछले जो टॉपिक्स अगर आपने नहीं देखे हैं सो मेक श्योर प्लेलिस्ट में जाइएगा, चैनल पर मिल जाएगी आपको study iq के। अदरवाइज हर एक वीडियो के नीचे जो पिंड कमेंट है वहां पर आपको वीडियो जो पूरी प्लेलिस्ट है उसका लिंक वहीं मिल जाता है, तो वहां से डायरेक्ट आप प्लेलिस्ट एक्सेस कर सकते हैं। और पिछले सारे सेशंस आप देखिएगा मेरे पूरे थॉरली। कमेंट करना है, शेयर करना है, लाइक वगैरह करना है, तो अगर आपको जनरली अगर पसंद आते हैं मेरे एफर्ट्स तो डेफिनेटली करेगा ही, ठीक है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको कहा ही है, फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा अगर आप सीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो study iq की लर्निंग एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर। एक थरो कोर्स अवेलेबल है study iq का सीएससी से रिलेटेड। उसके अलावा अगर आप किसी भी एस्पेक्ट को तैयार करना चाहते हैं अपने, राइट, किसी भी सब्जेक्ट को तैयार करना चाहते हैं तो बहुत सारा मटेरियल है उस एप्लीकेशन पर available, make sure you check that out. So आज के सेशन को मैं यहाँ पर ख़त्म करता हूँ। मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। मेरा नाम है विशाल चौहान। तब तक के लिए अपना खासा ध्यान रखिएगा। Take care.